24। जो ये डिज़ायर आउटपुट था, सॉरी माय बैड, जो डिज़ायर आउटपुट था उसमें पहले फिल्टर करना था, उसके बाद मैप करना था, फिर इट यूज़ करना था। अब इसको लेके चलते हैं किसी रियल टाइम एग्जाम्पल से। मज़ा नहीं आया ना इसके अंदर? नहीं, मुझे लग रहा है तुम लोगों को मज़ा नहीं आया ना। So hello guys, welcome back to Traidev. So यार आज हम सीखेंगे advance JavaScript concepts of ECMAScript 6, ES6 जिसे कैसे आप कह सकते हैं आप। ओके, सो advanced JavaScript के अंदर हमारे पास बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स नहीं आए हैं, जिसके अंदर import export, arrow function, destructuring, promise, async await पुराने कॉन्सेप्ट्स हैं, but advance in ES6, error handling, template literals and closures, right. So हम इनको वन बाय वन सीखेंगे because it is required for modern JavaScript. Traditional JavaScript से मॉडर्न JavaScript में जाने का केवल एक ही रीज़न है कि हमारे पास जितने भी एक्सटेंडेड लाइब्रेरी है, मॉडर्न लाइब्रेरीज है, जिसमें React J S, Next J S, Angular J S के लेटेस्ट वर्जन, सब जगह पे हम ECMAScript के लेटेस्ट वर्जन्स को या फिर लेटेस्ट कोड को ही यूज़ कर रहे हैं। बिकॉज क्या होता है, जैसे अभी हमें React JS की प्ले लिस्ट हमारी चल रही थी, तो वहाँ पे क्या है, लोग पूछ रहे थे कि अरे यार ये एरो फंक्शन क्या होता है, ये हमने ब्रैकेट लगा के हमने कैसे, जैसे लाइक आप ये देख सकते हैं, हमने कैसे ब्रैकेट लगा के इस फंक्शन को कॉल कर लिया, ट्रेडिशनल फंक्शंस को हम क्यों नहीं यूज़ कर रहे हैं। तो वो पूरा कॉन्सेप्ट इस वीडियो में क्लियर होगा। तो वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखना, हम वन बाय वन सारे इन टेन टॉपिक्स को कवर करेंगे एंड कुछ एडवांस चीज़ें भी सीखेंगे with the object and arrays and other JavaScript code. Okay, so start से एंड तक देखना। So let's start. Okay, so यहाँ क्या है यार, देखो मैंने एक index dot H T M L file create करी है, ज़्यादा टाइम मैं नहीं ले रहा। एंड यहाँ पे मैंने एक लाइव सर्वर, सर्वर का एक्सटेंशन यूज़ किया है। I think all you guys know that, but अगर नहीं पता तो यहाँ पे आप लाइव सर्वर इंस्टॉल कर सकते हैं एंड यहाँ से आप इसको open with live server run कर सकते हैं। Okay, and this is main dot J S. ठीक है, तो ये टॉपिक को हम हटा देते हैं यहाँ से एंड वन बाय वन सारे टॉपिक्स को देखेंगे। मैं एक अलग फाइल बना देता हूँ उसकी, notes T X T. Okay, so इसको स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग लिखते हैं, बेसिक हेलो। सो आप देख सकते हैं हमारा लॉग यहाँ पे प्रिंट हो गया। इसको थोड़ा बड़ा बड़ा कर लेते हैं। तो हम वैसे कोड तो यहाँ पे भी लिख सकते थे, बट ठीक है, थोड़ा सा <laughs> आई डी का यूज़ कर लेते हैं, टेक्स्ट एडिटर का यूज़ कर लेते हैं। तो हमें स्टार्ट करना है इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट से। So guys, what is import and export first. आप अपने व्हाट इज बाय नेम अगर हम इसको समझें कि हमें कुछ इंपोर्ट करना है, कुछ एक्सपोर्ट करना है। ओके, तो जैसे हम अगर अपनी एप्लीकेशन को अगर मॉड्यूल वाइज बनाना चाहते हैं या फिर कंपोनेंट बेस हम एप्लीकेशन जब यूज़ करते हैं तो हमारा इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट काफ़ी अच्छा वर्क करता है हमारी एप्लीकेशन के अंदर। सपोज आप एक एप्लीकेशन बिल्ड कर रहे हैं जिसके अंदर आपको एक फंक्शन को through out the application use करना है, जैसे कोई ऐड करने का फंक्शन है या डेट टाइम कन्वर्टर है, तो आप उस फंक्शन को बार बार नहीं लिखोगे, राइट। तो आप उस फंक्शन को किसी ऐसी फाइल के अंदर रखोगे जहाँ से आप उस फंक्शन को इंपोर्ट कर सको, यूज़ कर सको आप किसी भी फाइल के अंदर। ठीक है, तो वही इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट का मतलब है। ये आपकी एप्लीकेशन को कंपोनेंट वाइज बनाता है, प्लस मॉड्यूलर बनाता है, एंड आप उस लाइब्रेरी को कहीं भी यूज़ भी कर सकते हैं, राइट। तो एक बार स्टार्ट, एक बार टेस्ट करते हैं कैसे काम करता है ये। तो सबसे पहले तो मेन डॉट जे एस है हमारी, इसमें हम इंपोर्ट करते हैं किसी को, जस्ट अ सेकेंड ना। हेलो, यस, हेलो, हेलो, आगे टको। ओके, सो राइट, सो यहाँ पे मेन डॉट जे एस है। अब यहाँ पे मैं एक फाइल और बनाता हूँ यूटिलिटी डॉट जे एस, ठीक है। बहुत ही बेसिक एग्जांपल लेते हैं। मैंने यहाँ पे एक्सपोर्ट लिखा, ओके, कॉन्स्ट, एंड यहाँ पे मैं एरो फंक्शन यूज़ करूँगा। ट्रेडिशनल फंक्शन भी आप यूज़ कर सकते थे, ठीक है। एंड ए प्लस बी। अब यहाँ पे आप ये मैंने ऐड का फंक्शन बनाया सिंपल, मान जाओ, हाँ, ए कॉमा बी, ये पैरामीटराइज्ड arrow function है, ये देखेंगे अभी, परेशान मत हो, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे इसको इंपोर्ट करना है, सिंपल इंपोर्ट, देन यहाँ पे मुझे एक एरे का स्ट्रक्चर लिखना है, parenthesis, sorry curly braces, and यहाँ पे ऐड, ओके। अब ये ऐड हमारा इंपोर्ट कहाँ से होगा, उसके लिए हमें फ्रॉम लेना है, सिंगल कोट, एंड यहाँ पे हमें देना है यूटिलिटी डॉट जे एस, ये ऑटोमेटिक कंप्लीट कर देगा वी एस कोड, राइट, वरना आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो। सो आप देख सकते हो मैंने यहाँ से ऐड इंपोर्ट कर लिया है। ये बोल रहा है can not use import statement outside a module. अब ये क्यों बोल रहा है ऐसा, बिकॉज हमें यहाँ पे इसको एज अ मॉड्यूल इंपोर्ट करना है, क्योंकि यार देखो React JS वगैरह में तो ये ऑटोमेटिक इंपोर्ट हो जाएगा, ठीक है, वहाँ ऐसा कोई चक्कर नहीं है। बट अगर, अगर आपको मैनुअली इसको यूज़ करना है, ट्रेडिशनल वे में यूज़ करना है, तो आप ऐसे index dot H T M L के अंदर मॉड्यूल आपको इसमें लिखना पड़ेगा। अब देखो एरर चला गया। अब यूटिलिटी के अंदर हमारा ऐड फंक्शन है, अब हम इसको इंपोर्ट करना है, तो कॉन्स्ट ए इक्वल टू कुछ भी नाम दे दो, ज़रूरी नहीं है वही नाम देना है, हंड्रेड टू थाउजेंड, ओके। अब मुझे इस ऐड फंक्शन को यूज़ करना है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं पास कर दूँ एक्स कॉमा वाई, प्रिंट करता हूँ तो आप देख सकते हो टू वन डबल जीरो यहाँ टोटल आ गया। ऐसे ही आप इसमें और फंक्शन ही बना सकते हो, जैसे मैंने ऐड के साथ साथ एक फंक्शन और बना लिया यहाँ पे, डेट टाइम रिटर्न करने के लिए, हेलो रिटर्न करने के लिए, कुछ भी आप कर सकते हो, ठीक है। जैसे मुझे इसमें वेलकम मैसेज प्रिंट करना है, तो मैं वेलकम मैसेज, ये मैंने फंक्शन का नाम रखा, एंड यहाँ पे मैसेज ले लिया, console dot log hello friends, या फिर हेलो रहने दो खाली, ओके। ये सब एडवांस चीज़ें हैं, अभी एरो फंक्शन इसके बाद ही आएगा तो सब समझाऊंगा कैसे ये काम कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे अब इसको भी इंपोर्ट करना है, welcome message, automatic auto complete होता है, वी एस कोड यूज़ करो, सबसे बेस्ट चीज़। अब यहाँ पे मुझे केवल वेलकम कंसोल डॉट लॉग भी नहीं करना क्योंकि हम वहाँ पे डायरेक्ट कर रहे हैं, तो मुझे केवल वेलकम मैसेज को कॉल करना है, एंड यहाँ पे मुझे एक इनपुट देना है, जैसे है राजेश, ओके, सो आप देख सकते हो हेलो राजेश यहाँ पे प्रिंट हो गया विद द सिंगल लाइन। आपने ईजीली ये फंक्शन यूज़ करा। अब आप इस वेलकम मैसेज को किसी भी फाइल में, जैसे मुझे एक फाइल और बनानी है यहाँ पे, हेलो डॉट जे एस मैंने फाइल बनाई और वहाँ पे जाके इसको इंपोर्ट कर लिया, एज इट इज़ वर्क करेगा। So this is the power of import export of JavaScript. Okay, तो ये था हमारा पहला एग्जाम्पल, बहुत ही बेसिक था, but this is the way you can create your code, create your application. Okay, so अब नेक्स्ट चैप्टर में मूव करते हैं which is arrow function. Okay, so यार देखो एरो फंक्शन ना अपने आप में काफ़ी एक अच्छी चीज़ है जो इंट्रोड्यूस हुई है एक्मा स्क्रिप्ट सिक्स में, जो दो हज़ार पंद्रह में ही आ गई थी, बहुत से लोगों को अभी भी पता नहीं होगा। ओके, सो एक्मा स्क्रिप्ट के अंदर क्या, सॉरी एरो फंक्शन के अंदर क्या है, it is like just a syntax change and कुछ और भी चीज़ें एडवांस हैं, ठीक है, but syntax change is a major point of this. Suppose कोई आपका ट्रेडिशनल फंक्शन है, मैंने दिया हेलो, ठीक है, एंड यहाँ मैं लिख दूंगा console dot log hello friends, ठीक है। अब मैं इसको प्रिंट कराऊंगा तो मुझे क्या करना है, हेलो को कॉल करना होगा यहाँ पे बेसिक, ठीक है। तो हेलो फ्रेंड्स आ गया, इसको बंद कर देते हैं, कोई नीड नहीं है, ठीक है, इसको गिराओ। अब हेलो फ्रेंड्स यहाँ पे प्रिंट हो रहा है। अब मुझे इसको रखना है एरो फंक्शन के अंदर। सो सिंटैक्स वाइज चेंज क्या है, अगर सिंटैक्स वाइज चेंज देखें तो जस्ट आपको कॉन्स्ट हेलो, ठीक है, arrow function console dot log hello friends, ठीक है। अब इस हेलो को मैं कॉल करने की बजाय हेलो टू मैं कॉल करता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो आप देखते हो सेम मैसेज प्रिंट हो रहा है, टू कर लेते हैं, समझ में नहीं आ रहा होगा। हेलो फ्रेंड्स टू यहाँ पे मैसेज प्रिंट हो रहा है। Simple, this is the syntax for arrow function. इसमें आपका क्या क्या हुआ देखो, पैरेंथेसिस रिमूव हो गए, राइट। अब ये तो है पैरेंथेसिस रिमूव हो गए, आप ये नेम भी रिमूव कर सकते हो, डायरेक्ट इसको प्रिंट कर सकते हो, राइट, बिना कॉल, डायरेक्ट कॉल हो जाएगा। तो एरो फंक्शन को एनोनिमस फंक्शन भी कहते हैं, ठीक है। तो एनोनिमस फंक्शन भी कहते हैं, लैम्डा फंक्शन भी कहते हैं, बिकॉज जावा के अंदर अगर हम देखते हैं तो ये लैम्डा फंक्शन कॉल होता है कि इसको लैम्डा फंक्शन बोलते हैं, एंड JavaScript के अंदर भी इसको एनोनिमस फंक्शन बोलते हैं जिसका कोई हम नाम नहीं देते, ठीक है। तो आप नाम भी इसका रिमूव कर सकते हो, कोई इशू नहीं है इसमें, ठीक है। इसको हटाओ। Okay, so this is a one liner function. अब इसको पैरामीटराइज देखते हैं कि पैरामीटराइज कैसे काम करता है। सपोज को जो मुझे क्या करना है, सम करना है, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे लिख दिया कॉन्स्ट सम ऑल, ठीक है। अब मैं यहाँ पे वेरिएबल लूँगा x comma y comma z. बहुत सारी एडवांस चीज़ें हैं, ठीक है, देखते हैं करके। एरो फंक्शन, अब यहाँ पे मुझे रिटर्न क्या करना है, कंसोल डॉट लॉग, या बार बार मैं वहाँ नहीं करता, यही कर दे रहा हूँ, ठीक है, परेशान मत होना कि ये वहाँ पे कंसोल डॉट लॉग क्यों नहीं कर रहे हैं, ठीक है, सॉरी। ओके, अब मुझे इसको सम ऑल को प्रिंट करना है और बस वैल्यू पास करनी है।
ओके, सो आप देख सकते हो टोटल आ गया ट्वेल्व। इसके साथ साथ ना एडवांस इसमें एक चीज़ और क्या है, इसमें आप डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ दे सकते हो। जैसे मैंने इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू दे दी फाइव, या फिर मैं जेड की डिफ़ॉल्ट वैल्यू देता हूँ फाइव। अब मैंने यहाँ से अगर वन रिमूव कर दिया तो आप देख सकते हो five plus six eleven, eleven plus five sixteen. So that is a major difference कि आप अब डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ भी पास कर सकते हो इसके अंदर। तो ये तो हुआ वन लाइनर कोड, ठीक है, with the arrow function. Okay, अब इसके अलावा और एरो फंक्शन के अंदर मतलब एडवांटेज कह लो या यूज़ कह लो। अब जैसे सपोज क्या है कि यहाँ पे मैंने सम ऑल फंक्शन कॉल किया, अगर मैं इसको ट्रेडिशनल लिखता हूँ या फिर एक मैसेज बेसिक के साथ देख लेते हैं, इसको हटाओ, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना अपने को। हाँ, ये था जैसे function hello and this is this hello. Okay, अब क्या है कि जैसे मैंने यहाँ पे फंक्शन हेलो कॉल किया है ना, अगर मैं इस हेलो को यहाँ कॉल कर लूँगा तो with the help of hoisting you know in JavaScript ये मैसेज प्रिंट कर देगा। ओके, इसने कर दिया। बट अगर मैं हेलो टू को यूज़ करना चाहूँगा इसके पहले तो ये नहीं आएगा। तो ये एक एडवांटेज है कि अगर हम, अगर हम होस्टिंग नहीं भी बंद या चालू करते हैं तो अब हम अगर आप सब जगह वैसे भी एरो फंक्शन ही यूज़, यूज़ हो रहे हैं तो आप हेलो फंक्शन को कॉल नहीं कर सकते हो बिना डिक्लेयर करे। पहले डिक्लेयर करना पड़ेगा, देन उसके बाद आप उसको कॉल कर सकते हो। तो this is the major difference. इसके अलावा एक लेक्सिकल स्कोप है इसका कि, अ, वो यार थोड़ा सा लेंदी टॉपिक है, ठीक है, तो वो मैं उसका नोट्स का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, उसको आप इजीली समझ लेना, कोई इशू नहीं है, ठीक है। और एक आध एडवांटेज देखते हैं इसकी कि हम ऑब्जेक्ट क्रिएट कर सकते हैं, ऑब्जेक्ट डायरेक्ट रिटर्न कर सकते हैं हेलो फंक्शन की हेल्प से। वो कैसे, एक सेकेंड। सो सपोज दैट कि मुझे एक पर्सन का ऑब्जेक्ट रिटर्न करना है सीधा एक फंक्शन कॉल करके डायरेक्ट। ओके, सो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने first, first name, last, last name variable दिया है, एंड यहाँ पे इस कंसोल लॉग फंक्शन से मैं एक पर्सन को क्रिएट कर रहा हूँ, मेक अ पर्सन से क्रिएट कर रहा हूँ। तो आप डायरेक्ट ऑब्जेक्ट भी रिटर्न कर सकते हो with the help of arrow function. तो देखो मैं एक बार रिटर्न करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे पास एक ऑब्जेक्ट आ गया first and last. So this is the complete arrow function. अब इसका एडवांस यूज़ क्या है, देखो अभी तो यहाँ पे दिख गया, ठीक है। अगर आप मैप यूज़ करते हो, देखो सपोज मैंने एक लिस्ट क्रिएट करी वन टू थ्री फोर, ठीक है। अब मैंने इस पर मैप यूज़ करा, मैप भी इस, इसी सीरीज़ में है, ठीक है, देख लेता हूँ मैं, हाँ मैप भी इसी सीरीज़ में है, मैप फिल्टर रिड्यूस, ठीक है। तो बेसिक समझ लो क्या हो रहा है। तो यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल लिया पहले एक्स, ठीक है। अब मैं यहाँ पे एरो फंक्शन यूज़ करता हूँ और इस एक्स को यहाँ पे मल्टीप्लाई टू करके रिटर्न करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे पहले आपको एक लिस्ट और लेनी पड़ेगी एरे करके, देन ये आएगा इसके अंदर। अब मैं यहाँ पे इसको कंसोल डॉट सॉरी लॉग कर लेता हूँ यार, A R R is not, sorry my bad again, ठीक है। तो आप देख सकते हो वन टू थ्री एंड यहाँ पे आउटपुट क्या आ रहा है, मल्टीप्लाई बाय थ्री से थ्री सिक्स टू। तो आप देख सकते हो कितना स्मॉल वे में इसका काम हो गया। अगर आप ट्रेडिशनल फंक्शन यूज़ करते हैं तो आपको यहाँ पे फंक्शन लिखना पड़ता, ओके, एंड देन उसके बाद रिटर्न टाइप, ओके, कंप्लीट में दिखा दे रहा हूँ करके।
and then curly braces again, ठीक है, तभी आपका काम चलता। तो कितना शॉर्ट में काम हो गया, right. So this is the power of lambda arrow function, not lambda function. Okay, so चलिए आगे बढ़ते हैं। ये था एरो फंक्शन। अगर कोई भी डाउट हो प्लीज़ कमेंट कर देना, ठीक है, कि एरो फंक्शन में कोई दिक्कत आ रही है या एक्स वाई जेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो, ठीक है। Okay okay guys, now let's move to array destructuring, यार माय फेवरेट टॉपिक। डीस्ट्रक्चरिंग का मतलब क्या होता है? कोई स्ट्रक्चर है उसको डीस्ट्रक्चर करना, सिंपल बेसिक एग्जांपल। ओके, तो अगर मैं एक सिंपल, बहुत ही सिंपल एग्जांपल लेके चलूँ, मतलब ये कह सकते हो कि एक तरीके से पैक कोई चीज़ है उसको अनपैक कर रहे हैं, ठीक है। एग्जांपल लेके चलते हैं, कोई एरे है आपका, ठीक है, और उसमें ना अपने पास कुछ नंबर्स हैं, नंबर्स ले लो, नंबर ज़्यादा अच्छे लिखते हैं, ठीक है, ये नंबर्स है। अब मुझे क्या करना है ना, वन टू फोर मुझे अलग अलग चाहिए, तो मैं कैसे करूँगा, अभी आप कैसे कर रहे हैं, तो मैं कंसोल डॉट लॉग, ठीक है, A R R zero index and two four, sorry one और नाउ टू, ठीक है। तो ये वन टू फोर मुझे ऐसे मिलेगा, वन टू का फोर, फोर टू का वन, राइट। सो सो अब हम इसको uh, इन एलिमेंट्स को प्रिंट करते हैं अलग वे में with the help of destructuring. तो हमें क्या करना है, कॉन्स्ट फर्स्ट सेकंड, मतलब एलिमेंट एक्सेस करने को ट्राई कर रहे हैं ना, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है। एंड यहाँ पे हमें डिफाइन करना है ए आर आर, मतलब हमारा एरे। अब मैं अगर इसको कंसोल डॉट लॉग करता हूँ, ठीक है, तो मुझे क्या करना है, फर्स्ट, तो आप देखो मेरा फर्स्ट एलिमेंट प्रिंट हो गया। ओके, अब मेरे को यहाँ पे फोर्थ प्रिंट करना है तो मैं कैसे करूँगा, थर्ड, ठीक है। सो आप देख सकते हो कितना डिफरेंस है कि अगर मैं इसको बार बार एरे इंडेक्स वाइज इसको प्रिंट करूँ और वेरिएबल वाइज प्रिंट करूँ, तो एरे डिस्ट्रक्चरिंग आपकी यहाँ पे हेल्प करती है, ठीक है। इसके साथ साथ आप यहाँ पे ये भी कर सकते हो कि जैसे मुझे पहली वैल्यू नहीं चाहिए, ठीक है, तो मैं यहाँ पे इसको पास कर दूंगा। और अब अगर मैं इसको प्रिंट करता हूँ सेकंड, तो मैं डायरेक्ट सेकंड वैल्यू को भी प्रिंट कर सकता हूँ अगर आपके पास वैल्यूज़ ज़्यादा है, ठीक है। बट आपको क्या है कि आपको वैल्यूज़ चाहिए केवल सेकंड और थर्ड, ठीक है, तो आप इसको प्रिंट कर सकते हैं, सेकंड थर्ड आपकी वैल्यूज़ आ जाएंगी विदाउट एनी इशू, ठीक है, क्योंकि हम पहली वैल्यू को स्किप कर रहे हैं, स्किप एंड सेकंड वैल्यू को सेकंड में ले रहे हैं, फोर्थ वैल्यू को थर्ड में ले रहे हैं, थर्ड वेरिएबल में, ठीक है। तो चलो एक बार एक बार ऑब्जेक्ट के साथ तो देखते हैं इसको कि कोई मैंने यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, ठीक है, कॉन्स्ट पर्सन नाम से, ठीक है, और उस पर्सन के ऑब्जेक्ट में मुझे क्या करना है, सॉरी हाँ, नेम, नेम में मैंने डाल दिया कान्हा, ठीक है, जॉब या फिर डेवलपर डाल दो यार, कुछ भी डाल दो, ठीक है। एंड डेजिग्नेशन, डेजिग्नेशन छोड़ो, सैलरी, वैसे भी बहुत से लोग पूछ रहे हैं सर सैलरी कितनी है आपकी, वन मिलियन, खुश हो जाओ, मतलब कोई मतलब नहीं है लेकिन खुश हो जाओ, ठीक है। अब मान के चलो मुझे इस ऑब्जेक्ट की वैल्यूज़ को एक्सेस करना है तो मैं कैसे करूँ, मैं क्या करूँगा, पर्सन डॉट नेम, ठीक, person dot job, person dot salary, ठीक है, वन मिलियन रहने दो, यहाँ डाल दो, ये ज़ीरो डाल दो, अच्छा लगेगा, ठीक है।
डॉलर लगा दो इसके आगे, मज़ा आ जाएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो मेरे पास ऐसे वैल्यूज़ आई हैं, बट ओके सो अब हम इसको करेंगे with the help of destructuring, क्योंकि हम एरे को भी कर सकते हैं डीस्ट्रक्चर एंड ऑब्जेक्ट को भी कर सकते हैं, ठीक है। वो कैसे होगा, अब एरे के लिए हमने सिंबल यूज़ करा था स्क्वायर ब्रैकेट, तो हम ऑब्जेक्ट के लिए यूज़ करेंगे कर्ली ब्रेसेस, ठीक है। तो यहाँ पे मैं नेम लिख दूंगा, नेम के बाद कॉमा जॉब कॉमा सैलरी, ठीक है, एंड इक्वल किसके, पर्सन के, ठीक है। अब मुझे एक्सेस करना है इसको, तो मैं कैसे एक्सेस करूँगा, सीधा मैं यहाँ पे एक पूरा वो बनाता हूँ, बैकटिक्स है, टेम्पलेट literals अभी आएंगे, ठीक है, लास्ट में, ठीक है। माय नेम इज़, अब यहाँ पे मैं डिफाइन कर दूंगा सीधा नेम, ठीक है, प्रिंट करता हूँ तो देखो आ गया माय नेम इज़ कान्हा, ठीक है। इसी के साथ साथ एंड माय जॉब, अरे इतनी अच्छी अंग्रेजी नहीं है, ठीक है, एंड इस जॉब से मुझे सैलरी मिलती है, कितनी सैलरी मिलती है भाई, यहाँ पर सैलरी डाल दो, ठीक है। अभी देखो ये पूरा टेक्स्ट आ गया, my name is Kanha and my job is developer, and इस सैलरी से मुझे इन इस जॉब से मुझे सैलरी मिलती है टेन थाउजेंड डॉलर, इतनी तो नहीं मिलती खैर, ठीक है। तो this is array destructuring. अब यार तुम देख रहे हो कि मज़ा नहीं आ रहा, ठीक है, मज़ा क्यों नहीं आ रहा, क्योंकि ये बेसिक सिंटैक्स चेंज हुआ, हमारा क्या फ़ायदा हुआ वगैरह वगैरह। तो मैं रियल टाइम एग्जाम्पल दिखाता हूँ। सो सपोज करो ये तुमने एक api call करा, ठीक है, api call में तुम क्या कर रहे हो, गेट यूजर डेटा, कहीं से तुम डेटा लेके आ रहे हो, कोई एग्जाम्पल एपीआई है उस यूज़र आईडी के हिसाब से, ठीक है। अब यहाँ पे तुमने क्या करा, आ, पहले इसको कमेंट करते हैं, पहले ये समझाते हैं कि ये ऑब्जेक्ट तुम्हें मिला है, आईडी, नेम, ईमेल, एड्रेस। अब तुम्हें क्या करना है ना, बार बार ऐसा नहीं करना है कि आप इस यूज़र से कंसोल डॉट लॉग करके user dot name, user dot email, user dot address करो, ठीक है। तो हमने क्या करा, इसको डीस्ट्रक्चर कर लिया, नेम, ईमेल, एड्रेस, और आप देख सकते हो उसका वे ऑफ डीस्ट्रक्चरिंग कि आपके एरे के अंदर एरे है या ऑब्जेक्ट के अंदर ऑब्जेक्ट है, तो उसको भी डीस्ट्रक्चर कर देगा with the help of this. जहाँ पे एड्रेस देख रहे हो कि एड्रेस नाम से है and city and zip code, मतलब आपका जेसन पूरा टारगेट हो गया विद द डीस्ट्रक्चरिंग ऑब्जेक्ट, ठीक है। एंड यहाँ पे आपने यूजर असाइन कर दिया, तो आपका पूरा डेटा ये इसके अंदर आ गया। तो आप प्रिंट करोगे console name, email, city and zip code, यहाँ पर आपका ईजिली प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। So this is the power of destructuring. अभी डीस्ट्रक्चरिंग हम चेक करेंगे, देखेंगे spread operator and rest operator के साथ, वो आपको फिर और ज़्यादा समझ में आएगा कि हम इसको और कैसे अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। Okay, so this is the destructuring of array and objects. Okay, now let's start with promise. यार प्रॉमिस करो कि इसको पार्ट को ना बिना लाइक बिना मोबाइल चलाए हुए, बिना कोई भी हरकत करे हुए देखोगे, बिकॉज मेरे भाई अगर ये भूल गए ना तो कितनी जगह फटोगे ना कोड में, मैं बता भी नहीं सकता। api call में फटोगे, कहीं पे किसी ने डायरेक्ट कोई फंक्शन लिख दिया कि भाई एक काम करो, इस फंक्शन में मेरे को दिक्कत है कि कभी कुछ मतलब कोई फाइल रीड कर रहे हो तुम, ठीक है, अब फाइल मिली नहीं मिली, फाइल में डेटा मिला नहीं मिला, तो आपको एक सर्टेन चीज़ चाहिए कि हाँ भाई ये होना चाहिए किसी भी तरीके से, ठीक है, तो वहाँ आपका प्रॉमिस बहुत अच्छा रोल प्ले करता है। तो प्रॉमिस का पहला मतलब समझते हैं। प्रॉमिस का एक स्टेटमेंट है, I will always give you a result. Result can be negative, result can be positive, but I will assure you I will give you the result. तो दिस इज द प्रॉमिस, ठीक है, कि प्रॉमिस ये काम करता है आपके JavaScript के अंदर, ठीक है। तो अब एक काम करते हैं, इसका सिंटैक्स देख लेते हैं, सिंटैक्स क्या है पहले, ठीक है। So let's start with syntax. Suppose this is my task, okay, यहाँ न्यू प्रॉमिस मैंने ऐड किया, ठीक है। आप प्रॉमिस के बारे में यहाँ भी पढ़ सकते हो क्या है क्या नहीं है वगैरह वगैरह, ठीक है। सो इसके अंदर दो पैरामीटर होंगे, एक होगा रिजॉल्व, एक होगा रिजेक्ट। विद एग्जाम्पल आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। एंड यहाँ हम ऑब्वियसली एरो फंक्शन यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। ये देख सकते हो आप एग्जीक्यूटर में resolve, reject, reason, right, okay. Because multiple values return होंगी तो हम पैरेंथेसिस यूज़ करेंगे, ओके, कर्ली ब्रेसेस सॉरी, ओके। अब यहाँ पे मैंने लिखा सक्सेस, अभी मैं इसको ट्रू कर देता हूँ, ठीक है। तो इफ़ सक्सेस अगर ट्रू होता है, ठीक है, तो यहाँ पे मैं रिटर्न करूँगा रिजॉल्व। अगर ये फॉल्स होता है तो मैं यहाँ पे रिजेक्ट कर, करूँगा reject. So this is the basic syntax of promise, कि अगर आपको कोई प्रॉमिस आपको रिटर्न करना है, प्रॉमिस का कोड लिखना है, तो आप कैसे अपने टास्क के साथ कर सकते हो। तो promise is basically using in task where it is getting time. जैसे आपको पता है JavaScript क्या है, एक असिंक्रोनस लैंग्वेज है, ठीक है। उसमें क्या कोड है कि जैसे आपका कोई कोड है, दस लाइन का कोड है, वन टू थ्री फोर इस टाइप से कोड है, सो आपका वन बाय वन वो एग्जीक्यूट होता रहेगा, राइट। पहले एक एग्जीक्यूट होगा फिर दूसरा एग्जीक्यूट होगा। उसको मतलब नहीं है कि आपका ये टास्क ले रहा है वन थाउजेंड मिली सेकेंड, मतलब एक सेकेंड, ठीक है, एंड ये टास्क आपका टाइम ले रहा है एक मिनट, उसको फ़र्क नहीं पड़ता, वो अपना कोड एग्जीक्यूट कर देगा one by one. So this is the asynchronous behaviour of JavaScript, ठीक है। अब हमारा प्रॉमिस क्या रोल प्ले करता है उसके अंदर कि यार देखो, जैसे ही आपका टास्क ना स्टार्ट हुआ, रिटर्न करेगा कि आपका टास्क कंप्लीट हो एनी हाउ, आपका या तो रिजॉल्व हो या रिजेक्ट हो, दोनों में से कुछ ना कुछ चाहिए उसको, ठीक है, कि या तो रिजॉल्व होना चाहिए भाई, रिजेक्ट होना चाहिए। तो अब इसके अंदर अगर हम कोई api call करते हैं तो देखो एपीआई क्या है, सक्सेस भी रिटर्न दे सकती है, फोर ज़ीरो फोर भी दे सकती है, फोर ज़ीरो वन भी दे सकती है, कोई भी रिजल्ट दे सकती है, बिकॉज एपीआई है, बैकएंड है, बैकएंड्स में कुछ भी हो सकता है, ठीक है। मेरी मानो पक्का सच में बैकएंड में कुछ भी हो सकता है, ठीक है। Okay, so let's work with an example.
यहाँ पे मैं ना, क्योंकि प्रॉमिस अगर टाइम लेता है तो हम थोड़ा सा टाइम ऐड कर देते हैं with the help of set time out. एक मिनट, हाँ ये देखिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सेट टाइम आउट ऐड किया है जिसके अंदर मैंने कंडीशन ऐड करी है ट्रू। अब अगर ये सक्सेस होता है तो operation successful, else reject operation failed, ठीक है। एंड यहाँ पे मैंने इसको टाइम दिया वन सेकंड का, वन सेकंड का नहीं टू सेकंड का टाइम देके चलता हूँ, ठीक है। तो अब मैं इसको पहले हटा देता हूँ, एरर देख। अब हम इस फंक्शन को, सॉरी इस वेरिएबल को प्रिंट कराते हैं जो हमें प्रॉमिस रिटर्न करेगा। ओके, सो अब हमारे पास सेट टाइम आउट है जो हमारा दो सेकंड में काम कर रहा है। ओके, अब यहाँ पे हमें इस माई टास्क को प्रिंट कराना है, my task is a variable जिसके अंदर हमें प्रॉमिस को कंटेन किया है, ठीक है। तो पहले मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको कि क्या रिटर्न देता है, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। तो मैं एक बार माई टास्क को प्रिंट करता हूँ, ये फंक्शन नहीं है रिमेंबर, ठीक है। मैं इसको रन किया तो ये प्रॉमिस ही रिटर्न कर रहा है। आप देख सकते हो प्रॉमिस फुलफिल्ड एंड मतलब दिस इज स्टेट, ये स्टेट है इसकी, एंड ऑपरेशन सक्सीड, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे इसको फॉल्स करता हूँ तो क्या रिटर्न आएगा मेरे पास, अभी अनडिफाइंड है, एंड यहाँ पे आया ऑपरेशन फेल्ड, बिकॉज ये एक एरर थ्रो करता है, एक्सेप्शन थ्रो करता है, ठीक है। मैं इसको वापस ट्रू कर देता हूँ तो ये वापस सही हो गया। अब हमें इसको लेना है किसी वेरिएबल के अंदर, इस डेटा को कंटेन करना पड़ेगा ना। सपोज कोई एपीआई तुमने कॉल करी है यहाँ पे, उस एपीआई का डेटा तो चाहिए ना, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, my task dot then, then is a function जहाँ पे आप सक्सेस रिस्पॉन्स को गेट कर सकते हो, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे आपको मिलेगा आपका रिजल्ट, सक्सेस रिजल्ट, ठीक है। ये ध्यान रखना कि यहाँ पे सक्सेस रिजल्ट आता है। अब यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा अपना arrow function and single line code, ठीक है। तो वो कितना एरो फंक्शन कितना यूज़ में आता है, तो मैं यहाँ पे प्रिंट कर दूंगा रिजल्ट कि हमारा रिजल्ट आया क्या है। बाकी बाद में देखते हैं कि रिजेक्ट पे हमें क्या करना है, पहले सक्सेस पे देखते हैं इसको क्या प्रिंट आता है। One two, operation success succeed, मतलब हमारा डेटा सही आया है। अब इसके साथ साथ देन के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, इसको चाहो तो आप मल्टी लाइन भी कर सकते हो, ठीक है। एरो फंक्शन के अंदर मल्टी लाइन हम करली ब्रेसेस में डाल सकते हैं। देन कैच, कैच के अंदर क्या आएगा आपका एरर, ठीक है, जो हमारे रिजेक्ट से आता है, ठीक है। तो उसको हैंडल करने के लिए हमें कंसोल डॉट लॉग यहाँ पे हम एरर प्रिंट करा देंगे कि एरर के अंदर मैसेज क्या है। अभी एरर नहीं आएगा, अभी ऑपरेशन सक्सेस आएगा बिकॉज यहाँ पे एरर कोई है नहीं। अब मैं इसको फॉल्स कर देता हूँ, तो देखो ऑपरेशन फेल्ड। अब एरर थ्रो नहीं हुआ बिकॉज यहाँ पे हमने इसको कैच में हैंडल कर लिया। वैसे हमारे पास लास्ट में ना, हाँ ये है एट नंबर पे है error handling with try and catch, तो ये ज़रूर देखना, ठीक है। ये हो गया देन एंड कैच। इसके साथ साथ एक आप और ऐड कर सकते हो फाइनली। फाइनली में क्या होगा कि आपको भाई ये वाला काम तो करना ही करना है, ठीक है। The call back is call back to execute when the promise is settled, fulfilled और रिजेक्टेड, दोनों में से कोई भी स्टेट होगी ये काम करेगा करेगा, ठीक है। तो मैं इसको अभी शो नहीं कर रहा हूँ। सो ये एग्जाम्पल हो गया आपका प्रॉमिस का कि हाँ भाई मेरे पास मैं रिजल्ट दूंगा या फिर रिजेक्ट दूंगा, बट कुछ ना कुछ ज़रूर दूंगा, पक्की बात है, छोड़ूंगा नहीं, ठीक है। <laughs> तो ये है माई प्रॉमिस का सिंटैक्स। अगर देखो प्रॉमिस नहीं समझ में आया हो ना तो ज़रूर बताना कमेंट के अंदर कि और भी अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे। चलो एक काम करते हैं कि api call करते हैं रियल टाइम, ठीक है।
एक क्या है ना जेसन प्लेस होल्डर करके एक एपीआई होती है, है ना, उसको हम कॉल कर सकते हैं। फ्री फेक, ये बहुत अच्छा काम का टूल है भाई, इसको यूज़ कर लेना। अगर आपको कोई भी एपीआई टेस्ट करनी हो, आप फ्रंट एंड डेवलपर हो या फिर आप बैक एंड डेवलपर भी हो और आपको कोई api call करनी है तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। इवन दो भाई ने सिंटेक्स दे रखा है, और तो तुम लोग क्या करोगे, फैच दे रखा है, फैच से भी हम एक प्रॉमिस ही रिटर्न होता है हमारे पास, हमें ये पूरा प्रॉमिस लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। And then response dot JSON and then console dot log, तो करके देख लो इसको, हटाओ इसको पूरे को, कमेंट कर दो, ठीक है। कोड मिल जाएगा, परेशान मत हो ना कोड के लिए। अब देखो जैसे मैंने ये डेटा लिया, आगे बढ़ते हैं इसमें, बंद करो टैब को। अब मैं अगर इसको सेव करूँगा तो देखो मेरे पास डेटा आ गया, देख रहे हो, completed, false, user ID, title. यार अच्छा नहीं लगा ना डेटा तो, एक मिनट, अपने को डेटा चाहिए ज़्यादा। गाइड जेसन सर्वर पोस्ट, अच्छा यार है ना टेन यूज़र पोस्ट ले लेते हैं, हंड्रेड पोस्ट, ओ तेरी, तो ये api call होगी इसका मतलब, ठीक है, क्योंकि गेट की एपीआई है, गेट में तो कुछ है ही नहीं आपका, कुछ पास ही नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो ये मैंने पोस्ट कर दिया, अब देख लो हंड्रेड्स ऑफ डेटा आ गया, देख रहे हो। अब पहले तो ये देख लो फैच रिटर्न क्या करता है, देखो फैच रिटर्न करता है प्रॉमिस इन द रिस्पॉन्स, जो उसका रिस्पॉन्स है, ठीक है। यहाँ पे इनपुट में डाल सकते हो तो request info, U R L and request init, ठीक है। एक मिनट रुक जाओ, मैं बढ़िया सिंटेक्स दिखाता हूँ इसका। इसको ना हम कुछ इस तरीके से भी लिख सकते हैं। अब मज़ा आ रहा है लिखने में, देखो ये मैंने अभी ऐड कर दिया, देखने सोचना मत ये क्या है क्या नहीं है, जस्ट एक अभी टाइम पास के लिए लिख दिया, मतलब ये मैंने अभी error handling लिख दिया, बाद में देखेंगे क्या होता है, ठीक है। तो मैंने क्या करा यहाँ पे फैच किया पोस्ट को जो हम एपीआई यूज़ कर रहे थे, ठीक है। देन रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स अगर ओके है, ये JavaScript के मेथड्स हैं, ठीक है, रिस्पॉन्स के अंदर के क्लास पढ़ लेना मन हो तो। अगर ओके नहीं है तो एक्सेप्शन थ्रो कर दो भाई, वरना हमारा रिस्पॉन्स दे दो जेसन के अंदर। अब हम क्या कर रहे हैं कि जैसे हमारे पास रिस्पॉन्स जेसन में आया तो हम उस जेसन के रिस्पॉन्स को प्रिंट कर रहे हैं पोस्ट के अंदर, डायरेक्ट यहाँ पे प्रिंट नहीं कर रहे, करने को कर सकते थे बट हमने क्या करा, देन के बाद देन भी एक प्रॉमिस ही रिटर्न करता है, ठीक है। तो सक्सेस आता है तब हम यहाँ पे फिर से पोस्ट को रिटर्न करते हैं। अब अगर यहाँ पे एरर आ गया, ठीक है, तो यहाँ पे हमें मैसेज प्रिंट हो जाएगा there was a problem with fetch operation, मतलब फैच में कोई दिक्कत है, ठीक है। तो वो देख लो डेटा तो आ रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, उसमें गड़बड़ी कर देता हूँ कुछ, देखो ये एक्सेप्शन थ्रू कर दी ना, there was a problem with catch with operation, समझ रहे हो, ये कंसोल डॉट एरर है इसलिए यहाँ पे एरर बन के आ रहा है। अगर मैं लॉक कर देता सिंपल तो ये लॉक आ जाता, देयर वाज ए प्रॉब्लम, समझ हो। और यहाँ से फैच ने मैंने एक और रिटर्न कर दिया कि भाई ये नॉट फाउंड आया है, फोर जीरो फोर मिला ही नहीं, ठीक है। ये तो कंसोल की एप्लीकेशन है, ये अपने साइड से नहीं हो रहा, ठीक है। So this is the basic thing. ये समझ में आया api call हम प्रॉमिस के साथ कैसे काम करती है, api call कैसे काम करती है, ठीक है। So this is the basic working of promise. तो अगर प्रॉमिस अब भी समझ में नहीं आया ना भाई तो कमेंट कर देना, क्योंकि समझा दिया अच्छे से।
रिवीजन कर लो। देखो प्रॉमिस क्या है, प्रॉमिस एक हमारा काइंड ऑफ ऑब्जेक्ट कह लो, ठीक है, एक ऑब्जेक्ट है या फंक्शन, ठीक है, जिसके अंदर हमें दो मेथड्स मिलते हैं, रिजॉल्व एंड रिजेक्ट। मतलब कुछ ना कुछ रिटर्न होगा, या तो रिजॉल्व होगा सक्सेस, या फिर रिजेक्ट होगा विच इज़ फेलियर, ठीक है। तो ये आपको रिटर्न मिलेगा, ऐसा नहीं कि आप बीच में रिटर्न जाओ, ठीक। एंड यहाँ से फिर आप api call या कोई भी फंक्शन, जैसे आप कोई फाइल रीड कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, तो वहाँ पे आप प्रॉमिस यूज़ कर सकते हो, जिससे आपके यूज़र को कोई इशू ना हो कि हाँ भाई ये तो दिक्कत हो गई, कोड फट गया, अब इसमें क्या करेंगे, ठीक है। तो this is for handling, right. तो चलो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद क्या था अपने पास, प्रॉमिस समझ में आना चाहिए, बता रहा हूँ क्योंकि प्रॉमिस बहुत यूजफुल चीज़ है। बहुत बहुत कोडिंग वो आते हैं यार। अच्छा सुनो, कोडिंग क्वेश्चन से याद आया कि एक वीडियो और अपलोडेड है, इसके साइड में मैं लिंक भेज दूंगा डिस्क्रिप्शन में, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वरना आई बटन पर देख लो। आउटपुट बेस्ड क्वेश्चन कैसे होता है JavaScript के अंदर, वो बहुत ज़रूरी है, वो देख लेना, ठीक है, कि 20 से 25 आई थिंक क्वेश्चन है पार्ट वन के अंदर। तो इंटरव्यूअर कैसे क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है वो भी है उसके अंदर, और कैसे क्वेश्चन आपको डील करने हैं, ठीक है, कि सिंटेक्स वाइज वो क्या हो सकता है, क्या नई चीज़ें हैं, तो वो सब उसके अंदर, ठीक है। सो गाइस, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक इन JavaScript, सबसे ज़्यादा important topic async and await. मतलब इसके ऊपर 50 इंटरव्यू क्वेश्चन बन जाते हैं, इसी के ऊपर पूरा एप्लीकेशन बन जाता है, because async and await and promise, promise को भी लिख लो, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाहर आपका JavaScript का कोड नहीं जा सकता, ये आपको चाहिए ही चाहिए। तो async await का इतना चक्कर क्या है यार, async await लोगों को नहीं समझ में आता क्या दिक्कत होती है async and await में, ठीक है, क्योंकि this is the other way to handle promise but in a better way. अगर आप देन यूज़ करते हो, कैच यूज़ करते हो, तो अभी आप प्रॉमिस को हैंडल कर सकते हो, राइट, कि प्रॉमिस के अंदर क्या कोड आ रहा है, वो रिजॉल्व है, रिजेक्ट है, वो आप इजीली हैंडल कर सकते हो। बट async and await क्यों आया फिर, ठीक है, तो एक एक करके समझते हैं। पहले समझते हैं असिंक क्या है, ठीक है। असिंक सिंपल अगर आप समझो, असिंक इज असिंक्रोनस। देखो JavaScript single hand, single threaded language है। अगर जैसे आप कंसोल डॉट लॉग लिखोगे, ठीक है, आ, मैं लिखा वन, ठीक है, अब मैं इसको प्रिंट करूंगा एक के बाद एक, तो देखो वन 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 इस तरीके से प्रिंट होगा, बिकॉज ये लाइन बाय लाइन कोड को रीड करती है, first line, second line, third line, fourth line, right, this is the thing. अब सिंगल थ्रेडेड लैंग्वेज है तो आपका एक ही थ्रेड काम करेगा, बट अगर आपको कोई काम ऐसा करवाना है कि भाई एक काम करो, मैं ये कोड चला रहा हूँ, बाकी कोड भी चलाता हूँ, आप बीच का कोई कोड है, जैसे कोई आपको api call करना है या डेटाबेस रीड करना है, या फिर इवन दो आपको कोई फाइल रीड करनी है, तो मैं फाइल रीड कर रहा हूँ, तब तक आप जाके अपना दूसरा काम कर लो, कोई इशू नहीं है। तो ये हम असिंक्रोनस वे में कर सकते हैं इन JavaScript, मतलब किसी भी लैंग्वेज में मल्टी थ्रेडिंग होती है, ठीक है। सो अब असिंक का क्या रोल है इसके अंदर? अब देखो मैं एक सिंपल फंक्शन बनाता हूँ, get data, how different when we add async on the function. तो देखो मैंने कंसोल डॉट लॉग करा, हेलो, ठीक है, या रिटर्न मैं कर देता हूँ रिटर्न फाइव, ठीक है। अब मैं इसको कॉल करता हूँ console dot log get data by data, ठीक है, तो क्या होगा, फाइव प्रिंट हो जाएगा। थोड़ा जूम कर देता हूँ, ठीक है, फाइव प्रिंट हो गया। लेकिन अगर मैं इस फंक्शन के आगे लगा देता हूँ असिंक, सॉरी, ओके, तो अब क्या होगा, अब इसने रिटर्न किया है एक प्रॉमिस। मतलब आपको पूरा प्रॉमिस का सिंटैक्स लिखने की नीड नहीं है कि new promise, right, resolve, reject, ये ऑटोमेटिक आपके फंक्शन के डेटा को प्रॉमिस में कन्वर्ट करके दे देगा। और प्रॉमिस मिल गया, प्रॉमिस का मतलब हो गया आपके पास रिजॉल्व और रिजेक्ट दोनों की पावर आ गई, ठीक है। लेकिन अब बात आती है कि यार हम प्रॉमिस तो ऐसे भी हैंडल कर सकते थे ना, देन रिजल्ट, यहाँ पे मैं एरो फंक्शन यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, स्टार्ट से वीडियो देख रहे होगे तो अच्छी बात है, रिजल्ट, ठीक है। तो मैं ऐसे भी कर सकता हूँ, इसमें मुझे ज़रूरत क्या है इसकी, ठीक है, async and await की नीड क्या है, मैं प्रॉमिस को वैसे भी रिजॉल्व कर सकता हूँ। बट ये देखो धीरे धीरे करके समझ में आएगा इसमें क्या चक्कर है। अब सपोज करूँ मुझे क्या करना है कि गेट डेटा मुझे कॉल करना है यहाँ पे, ओके, यहाँ पे मेरा प्रॉमिस आ रहा है, मुझे इसको हैंडल करना है, बट मुझे वेट करना है। असिंक्रोनस तो हो गया, तुम्हारा रिटर्न फाइव हो गया, यहाँ पे तुमने प्रॉमिस रिटर्न कर लिया, दैट्स वेरी गुड, और यहाँ पे तुम हैंडल भी कर सकते हो, बट मुझे कोड को रोकना भी है मेरे भाई। क्या सिनेरियो है कि जैसे सपोज करो कि एक api call मैंने करा, उसको फाइव सेकेंड टाइम लगता है या मिली सेकेंड्स टाइम लगता है, जो भी टाइम लगता है, ठीक है, तब तक मुझे यूज़र को होल्ड कर रख, रखना, होल्ड करके रखना है। तो क्या होता है, एक होता है ब्लॉकिंग कोड, एक होता है non blocking code. Non blocking code is कि भाई मेरा काम चलता रहे, कोई रुकना नहीं है। ब्लॉकिंग कोड इज एग्जाम्पल के लिए, जैसे आ, मैं बोल दूँ कि भाई एक काम करो, रुक जाओ थोड़ी देर, मैं तब तक ये काम करके आता हूँ, तुम ऐसे ही रहना। तो तब तक आप ऐसे ही रहोगे, आप कहीं नहीं जाओगे जब तक आप मेरा वेट करोगे कि भाई ये आ जाओ, उसके बाद हम रिज्यूम करेंगे, ठीक है। पॉज कर दिया मैंने आपको, रिज्यूम करेंगे। तो this working we are required in some cases, मतलब दोनों अच्छे बुरे नहीं है। सम केसेस में क्या होता है, जैसे सपोज करो एक, आ, एक एक्स यूज़र का एग्जांपल लेते हैं। एक आपने क्या करा कि भाई एक यूज़र को ऐड करना है डेटाबेस के अंदर, ठीक है, आपने उससे फॉर्म फिल कराया, ऐड यूज़र पे क्लिक किया, ऐड यूज़र पे क्लिक करते एक नोटिफिकेशन आता है, जैसे मैं यहाँ पे एग्जांपल के लिए बताऊँ, console dot log user added successfully, ठीक है, ये नोटिफिकेशन आता है। और इससे पहले एक फंक्शन बना हुआ है, कंसोल डॉट लॉग हटाओ, इसमें सीधा ऐड यूज़र करके एक फंक्शन बना हुआ है, sorry auto complete, add user करके एक फंक्शन है, ठीक है। अब मान के चलो ऐड यूज़र में कोई दिक्कत आ गई, डेटाबेस में नहीं ऐड हो पाया, एपीआई फेल हो गई, लेकिन आपका यूज़र एडिट सक्सेसफुली तो चला गया ना, ये तो नहीं चाहते आप लोग, राइट, कि यूज़र ऐड सक्सेसफुली तभी जाए जब हमारा फंक्शन एग्जीक्यूट हो जाए एंड सक्सेस हो जाए। क्योंकि ये भी हो सकता है कि आपको दूसरा एरर मैसेज देना हो कि भाई failed, failed to add यूज़र इनटू डीबी, आपको ये भी देना हो सकता है, राइट। तो इसी को ही यूज़ करने के लिए या इसी को ही मीनिंगफुल बनाने के लिए हम यूज़ करते हैं async and await दोनों का। मतलब यूज़र को रोकने के लिए हम यूज़ करेंगे अवेट का, ठीक है। असिंक तो हमारा प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है, हम उसे देन से निकाल सकते हैं, बट सिनेरियो क्या है कि भाई बात का कोड चल जाएगा तब क्या करोगे आप, ठीक है। तो एक बार इसको एग्जाम्पल के साथ समझते हैं async and await दोनों को, ठीक है। ओके, सपोज करो ये मैंने एक डिले बनाया जिसमें मैं न्यू प्रॉमिस रिटर्न कर रहा हूँ, ठीक है। इस फंक्शन को भी मैं असिंक कर सकता था, लेकिन मैंने टाइम आउट ऐड किया इसके अंदर, ठीक है। अब मैंने एक असिंक फंक्शन बनाया है परफॉर्म टास्क, राइट, जिसमें मैंने एक टास्क स्टार्ट किया और फिर मैंने अवेट कीवर्ड यूज़ किया। देखो सबसे पहला एक इंटरव्यू में पूछे जाने वाला सबसे ज़्यादा क्वेश्चन, क्या हम अवेट को बाहर यूज़ कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते, एरर आ जाएगा। देखो एरर आ गया, await is only valid in async functions, मतलब जहाँ असिंक होगा उसी के अंदर अवेट होगा, वरना अवेट यूज़ नहीं आएगा, ठीक है। तो रिमेंबर this thing कि अवेट करना ही करना है। एक क्वेश्चन और कि भाई क्या ये एग्जीक्यूट होगा, मतलब क्या ये इसके बाद ही एग्जीक्यूट होगा, क्योंकि हमने तो पहले परफॉर्म टास्क कॉल कर रखा है, ठीक है, और इसमें तो अवेट है फाइव थाउजेंड सेकेंड का, मतलब पाँच सेकंड का अवेट है फाइव थाउजेंड मिली सेकेंड का, तो क्या ये इसके बाद प्रिंट होगा? बिल्कुल नहीं। चलो एक बार लाइन बाय लाइन देखते हैं, इंटरव्यू समझाने की तो दिक्कत हो जाएगी। अब देखो टास्क स्टार्टेड, फाइव सेकंड का वेट होगा एंड then उसके बाद प्रिंट होगा टास्क कंप्लीटेड आफ्टर टू सेकंड। यार ये फाइव सेकंड का नहीं लिख दिया, सॉरी माय बैड, ठीक है। मतलब ये मैंने इसको टाइम आउट को ऐसा बनाया कि यहाँ से मैं पास कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये फाइव सेकंड के बाद एग्जीक्यूट हो रहा है, मतलब हमारा पाँच सेकंड कोड रुक रहा है भाई पाँच सेकंड तक रुको। अब ये तो मैंने टाइम आउट ऐड किया है, आपका api call भी हो सकता है, डेटाबेस ऑपरेशन भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। कोई सपोज करो आपको कोई टेक्स्ट फाइल रीड करनी है, उस पर कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करना है, तो ऐसा थोड़ा ना कि आपने क्या करा भाई यहाँ पर टेक्स्ट डॉट रीड लिख दिया। सपोज करो ये एक मैंने रीड फंक्शन बनाया यहाँ पे, फंक्शन रीड फाइल, ठीक है, फाइल नेम, तो यहाँ में मैंने फाइल नेम डॉट रीड कर दिया इसको सपोज, ठीक है। अब क्या होगा, जब तक मैं इसे रीड कर रहा हूँ, रीड करके मुझे डेटा चाहिए, यहाँ पे डेटा पे मैंने ऑपरेशन परफॉर्म कर दिया एंड, uh, आगे बढ़ गया, जबकि रीड अभी तक हुआ ही नहीं है, ठीक है। This is depends on processing speed and operation, okay. तो अब देखो ये तो हो गया एग्जाम्पल async and await का, है ना। इसका रियल टाइम एग्जाम्पल क्या है, ठीक है। रियल टाइम एग्जाम्पल आपका क्या हो सकता है, which is api call. हम api call ही देखेंगे, ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। Okay, so this is the example. Okay, so this is example for fetching the data with async and await. तो देखो यहाँ पे मैंने arrow function यूज़ किया, आप ट्रेडिशनल फंक्शन भी यूज़ कर सकते थे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने असिंक ऐड किया फर्स्ट फैच डेटास के लिए, फैच डेटा को कॉल करने के लिए असिंक ऐड किया, तो सो ऑफ कोर्स असिंक है तो हम अवेट भी यहाँ पे यूज़ करेंगे। एंड अवेट में मैं क्या कर रहा हूँ कि फैच करने से पहले, फैच करने के लिए टाइम दे रहा हूँ रिस्पॉन्स को, ठीक है। अब रिस्पॉन्स में टाइम लगेगा, देन रिस्पॉन्स को जेसन में कन्वर्ट करने में भी टाइम लगेगा। मतलब देखो एक ये प्रोसेसिंग ऐसी होती है जिसमें मिली सेकेंड्स लगते हैं, बट This is the processing, ठीक है, क्योंकि हमारा कोड रन करता है ना, मिली सेकंड्स पर रन करता है, चुटकियों पर रन करता है, ठीक है, चुटकी भी बहुत देर बचती है, ठीक है, तो मिली सेकंड्स पर रन करता है। अब क्या करा मैंने, रिस्पॉन्स को जेसन में कन्वर्ट करा नहीं, डेटा प्रिंट करा दिया, तो वहाँ भी दिक्कत है। ओके, सो सिनेरियो क्या है कि आपने कोई api call करा, उसमें हमने अवेट लगा दी, भाई जब तक ये ना चले, जब तक ये डेटा ना आए, तब तक मुझे इसको रिस्पॉन्स नहीं देना है, ठीक है। एंड देन जैसे ही रिस्पॉन्स आ जाए, ठीक है, रिस्पॉन्स आती है हम उसको जेसन में कन्वर्ट करेंगे, तो उसके लिए भी रुक जाओ भाई थोड़ी देर। देन उसके बाद कंसोल डॉट डेटा करो, console dot data, and then उसके बाद आपका कॉल फिनिश्ड। मतलब सपोज करो एक एग्जांपल के लिए हम स्टार्ट करते हैं कि कॉल स्टार्टेड की जगह लोडिंग, कि हमने एक फंक्शन कॉल करा जिसमें हम यूजर्स को लोड कर रहे हैं, तो हमने लोडिंग स्टार्ट कर दी, ठीक है, एंड यहाँ पे फिर लोडिंग फिनिश्ड, इस तरीके से काम होगा। जैसे आपने देखा होगा कोई यूज़र डॉक्यूमेंट, एक यूज़र डैशबोर्ड देख लेते हैं ना, यूज़र डैशबोर्ड, यूज़र लिस्ट, इमेजेस पे चलते हैं। सपोज करो कोई ये लिस्ट है, हाँ ये लिस्ट ही आ रही है अच्छी सी, ब्लर है, हाँ देखो इसमें क्या हो रहा है, यूज़र्स की लिस्ट है, ठीक है, जहाँ यहाँ क्या हो रहा है, यूज़र की इमेज फैच हो, फैच हो रही है, नेम हो रहा है, डिस्क्रिप्शन हो रहा है, department, email ID, phone number and status, ठीक है। तो ये फैच करने में थोड़ा टाइम तो लगेगा, थोड़ा टाइम तो दोगे एपीआई को, बैकएंड वालों को, ठीक है। एंड उसके बाद ये डेटा कॉल होगा, तब ये डेटा आएगा आपके पूरे पेज के ऊपर। तो तब तक आप क्या करोगे यूज़र को, मतलब बिल्कुल ब्लैंक तो नहीं दिखा सकते कि नहीं, नहीं भाई कुछ नहीं है, तो आपको लोडिंग दिखानी है उसमें, एंड लोडिंग फिर फिनिश भी करनी है। ओके, सो हमारा डेटा यहाँ पे शो हो रहा है, राइट। अब जैसे हम प्रॉमिस के अंदर डॉट देन और डॉट कैच करते थे, राइट, तो अब इसको कैसे हैंडल करेंगे अगर हमने अवेट डाल दिया इसके अंदर, ठीक है, तो यहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं अपनी ट्राई कैच हैंडलिंग, ठीक है। ये वैसे ट्राई कैच हम बाद में बताऊंगा मैं इसके बाद जस्ट, ठीक है, but for meanwhile I am just showing you. So catch में मेरे को क्या पकड़ना है, एरर, ठीक है, एंड यहाँ पे हम कंसोल डॉट लॉग कर देंगे अपना एरर मैसेज, ठीक है। अब अभी तो देखो सही आएगा, कोई इशू नहीं है, ठीक है, लोडिंग फिनिश वगैरह को बढ़िया है ना, डेटा भी आ रहा है अपने पास सारा का सारा, ठीक है। लेकिन अब सपोज करो एंड पॉइंट नॉट फाउंड होता है या कोई एरर आता है वहाँ से, ठीक है, अभी तो मैं यही एरर प्रोड्यूस कर सकता हूँ। तो आप देख सकते हो type error fail to fetch at fetch, ठीक है, यहाँ पे मैंने एरर मैसेज प्रिंट कर दिया। भले ही यहाँ पे मैं एरर मैसेज प्रिंट नहीं करता, मैं यहाँ पे लिख देता रिक्वेस्ट फील्ड, ठीक है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे रिक्वेस्ट फील्ड आ रहा है। लेकिन लोडिंग तो आपको ख़त्म करनी है, इसलिए मैंने लोडर इसके बाहर रखा है, ठीक है। लोडिंग भी आप अगर इसके अंदर रख दोगे ना तो वो भी प्रिंट नहीं होगी, सीधा रिक्वेस्ट फील्ड आ जाएगा। So this is the way to handle the async await response in try catch, ठीक है। सो यार ये होती है async and await की कहानी। देखो हम रिवाइज करते हैं, async for creating a function asynchronous, ठीक है, एंड अवेट जिससे हम उसका वेट कर सकें कि भाई डेटा भी जब तक लेके नहीं आ रहा है तब तक हम अपने प्रोजेक्ट के कोड को या मतलब अपनी एप्लीकेशन में जो कोड होल्ड करना है, ठीक है, जैसे मुझे लोडिंग फिनिश होल्ड करनी थी, ठीक है, तो मैंने उसको होल्ड कर लिया, रिस्पॉन्स को मैंने होल्ड कर दिया। So this is the way to handle the async and await. बहुत ही मतलब लेंदी टॉपिक है, इसके ऊपर क्वेश्चंस भी अच्छे, जैसे एक क्वेश्चन था कि async and await कैसे यूज़ आता है, अवेट हम बाहर यूज़ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, बाहर अगर कोई डेटा है वो प्रिंट होगा नहीं होगा, पहले सपोज करो मैंने यहाँ पे इसको फिनिश कर दिया पहले ही, ठीक है, तो वो लोडिंग फिनिश पहले ही हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो असिंक्रोनस के अंदर नहीं है, ठीक है। तो अगर आपको कोई भी कोड है आपका जो नॉन ब्लॉकिंग कोड है वो आप बाहर लिख सकते हो, बट अगर ब्लॉकिंग कोड है तो you should write in the asynchronous function only. Okay okay, let's move to rest and spread operator, ठीक है। यार देखो rest and spread operator simple है बिकॉज ये सिंटैक्स शुगर है ओनली, सिंटैक्स आपका चेंज हुआ है जस्ट, दूसरा कुछ नहीं हुआ इसके अंदर। Just a second guys. Okay, so what is rest and spread operator? Rest parameter भी बोलते हैं वैसे। देखो स्प्रेड ऑपरेटर क्या होता है कि आपका कोई भी एरे है, ठीक है, जैसे एरे है या ऑब्जेक्ट है, तो उसको स्प्रेड करने का काम करता है। स्प्रेड करने का मतलब ये है कि उसको अलग अलग कर देगा, बिखेर देगा काइंड ऑफ, ठीक है। तो अब जैसे एग्जाम्पल के लिए क्या कर एग्जाम्पल के लिए ले सकते हैं हम कि जैसे मैंने यहाँ पे एक एरे बनाया, ठीक है, कॉन्स्ट एरे है ना, एंड यहाँ पे मैंने लिख दिया one two three four five six seven eight, ठीक है, जो भी है। अब मुझे इसको अलग अलग एलिमेंट्स करना है, ठीक है। वैसे तो एरे डिस्ट्रक्चरिंग हो गई है, ठीक है, लेकिन डीस्ट्रक्चरिंग में हम एलिमेंट्स में एरे डेटा ले रहे थे। यहाँ हम क्या कर सकते हैं सिंपल, जैसे मैंने इसको कंसोल डॉट लॉग किया ए आर आर, ठीक है, तो देखो ये वन टू थ्री फोर ये अलग अलग एलिमेंट्स है, एरे के अंदर नहीं है। एरे के अंदर होते तो कैसे होते, इस तरीके से, ठीक है। तो ये एलिमेंट्स अलग अलग हो गई, इनकी वैल्यू या फिर कह लो कि इनकी मेमोरी अलग अलग बन गई, one two three four accessible है ईजीली अलग अलग, ठीक है। So spread operator rest operator दोनों में पहली बात तो डॉट्स तीन ही यूज़ होते हैं, तीन डॉट से आप स्प्रेड भी कंसिडर कर सकते हो और रेस्ट भी कंसिडर कर सकते हो। जस्ट इन केस आपको अगर डेटा एक्सपेंड करना है, अलग अलग करना है तो स्प्रेड, और अगर आपको डेटा कंबाइन करना है, पैक करना है तो रेस्ट, ठीक है। यही डिफरेंस है बेसिक दोनों के अंदर। एग्जाम्पल समझते हैं, ठीक है। तो जैसे मैंने एक्सपेंड कर दिया, अब एक्सपेंड करके मुझे फ़ायदा क्या हुआ, मुझे करना क्या है इस एक्सपेंड का, ठीक है। जैसे सपोज करो कि आपको एक एरे को दूसरे एरे में कंबाइन करना है, उसके लिए भी आप स्प्रेड ऑपरेटर का यूज़ कर सकते हो। जैसे मेरे पास एक एरे है, वन टू थ्री फोर डेटा है, ठीक है, मैंने इसको पेश कर दिया। अब इसमें मेरे पास आया four sorry three five six, ठीक है। अब मुझे इन दो एरो को कंबाइन करना था। तो पहले आप क्या करते थे, एरे डॉट कंकैट करते थे, ठीक है। बट अब यहाँ आप क्या कर सकते हो, सिंपल एक एरे आपने बनाया एरे वन, ठीक है, एंड डॉट एरे। अब ये क्या करेगा, सॉरी, अब ये क्या करेगा, आपके दोनों एरे को कंबाइन कर देगा। तो आप देख सकते हो one two three four five six, ये एक एरे बन गया दोनों का, ठीक है। ओके, सो कंबाइनिंग एरे, अगर आपको एरे के अंदर कुछ वैल्यू इनपुट करनी है, एक्स्ट्रा इनपुट करनी है, ठीक है, जैसे कंबाइनिंग ही हो गया एक तरीके से, दूसरा एरे अगर आपको इसमें ऐड करना है तो आप स्प्रेड ऑपरेटर का यूज़ कर सकते हो। एक एग्जाम्पल और देखते हैं इसके। So in this example you can see is summer false, एक अपने को फ्रूट्स की लिस्ट बनानी है, ठीक है, एंड उसके अंदर हमें कंडीशनल ऐड करना है वाटरमेलन। तो हमने क्या करा, इस समर अगर फॉल्स है, ठीक है, तो वाटरमेलन ऐड मत करो, अगर ट्रू है तो ऐड कर दो, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप एक एरे के अंदर दूसरा एरे अपेंड कर सकते हैं सिंपल डी इसमें स्प्रेड ऑपरेटर यूज़ करके। तो जैसे अगर मैं इसको प्रिंट करता हूँ, देखो कंसोल डॉट लॉग तो करने मेरे भाई क्या कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एप्पल बनाना आ रहा है, अगर मैं इसको फॉल्स कर दूंगा तो ये एप्पल बनाना वाटरमेलन आ जाएगा। तो this is the spread operator. Spread operator जो यूज़ आएगा ना अभी, जो मैं देखो एक ऑब्जेक्ट के अंदर मैं यूज़ करके देखता हूँ, this is the array methods. अगर मैं एक ऑब्जेक्ट बनाता हूँ कॉन्स्ट पर्सन, ठीक है। अब मैंने क्या करा कि पर्सन है तो एक वो बना देते हैं, कार बना देते हैं, ठीक है। कार में मैंने क्या करा, ऑब्जेक्ट बनाया मॉडल, ठीक है, मॉडल डाल दिया इसमें बेस, है ना। बेस मॉडल के अंदर हमारे पास क्या क्या मिलता है, बहुत गलत बात है, बेस मॉडल में कुछ नहीं आता, ठीक है। अब मैंने कार का नेम दे दिया ब्रांड, ठीक है, ब्रांड दे दिया किया, ठीक है। एंड उसके बाद दे दिया मैंने यहाँ पे एवरेज, या एवरेज दे दो, सनरूफ ले लो, ठीक है, सनरूफ इसमें है कि नहीं, तो मैंने यहाँ पर कर दिया फॉल्स, सनरूफ नहीं है, ठीक है। एंड इसमें आप ठीक है इतने वेरिएबल काफ़ी हैं, तो ये हो गया कार। अगर मेरे को कार को यहाँ पे प्रिंट करना है, मैं क्या करूँगा, कंसोल डॉट लॉग, और मैंने इसका कार का ऑब्जेक्ट प्रिंट कर दिया। अब मुझे इस इसी ऑब्जेक्ट के अंदर ना एक दूसरा ऑब्जेक्ट अपेंड करना है, तो वो कैसे करेंगे? पुराने तरीके में तो क्या है, कार ऐड करो फिर वो उसको, उसको दोबारा ऐड करो। अभी क्या करता हूँ मैं यहाँ पे अपडेटेड कार, ठीक है, अपडेटेड कार। अब इसमें क्या होगा, इसमें मैंने सेम वैल्यू डाली, सनरूफ कर दी ट्रू, भाई सनरूफ है, कलर कर दिया, जैसे इसमें मैं कलर ऐड कर देता हूँ, या कलर रहने दो, इसमें मैंने कलर दे दिया क्योंकि वो तो वाइट था इसलिए डिफॉल्ट कलर डाला ही नहीं उसके अंदर, तो इसमें मैंने कलर ऐड कर दिया white, sorry black, black colour भी मिल रहा है इसके अंदर तुम्हें, है ना, <laughs> ठीक है, ब्लैक कलर। अब एक और वैल्यू ले लो आ, कि क्या ऐड कर सकते हो, सनरूफ ट्रू कर दी तुमने, कलर ब्लैक कर दिया, एंड म्यूज़िक, यार म्यूज़िक वगैरह तो आता है, तुम एक्सटर्नल लगवा सकते हो अच्छा खासा, बैक लाइट, या बैक लाइट भी ठीक है, चलो ठीक है, इतना कर नहीं समझ में आ रहा अभी। अब देखो कार है, अब मुझे ऐड करना है इस अपडेटेड कार को कार के अंदर। ओके सो अब मैं इसमें क्या करूँगा, कॉन्स्ट मैंने बनाया यूपी कार या फिर मॉडर्न कार, ठीक है। अब यहाँ पे मॉडर्न कार में क्या करूँगा, सिंपल सबसे पहले मैं कार का ऑब्जेक्ट डालूंगा, ये मैंने डाल दिया कार, एंड देन मैं यहाँ पे अपना डाल दूंगा अपडेटेड कार। अब देखो क्या होगा, चमत्कार, ये देखो मॉडल आ गया बेस, ब्रांड आ गया किया, सनरूफ आ गया ट्रू, कलर आ गया ब्लैक। तो इसने इसकी प्रॉपर्टीज़ को भी ओवरराइट कर दिया, राइट। ओके सो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने मॉडर्न कार बनाई, दोनों ऑब्जेक्ट को मिक्स कर दिया, और अगर अपडेटेड कार के अंदर जो सेकंड ऑब्जेक्ट है उसके अंदर अपडेटेड वैल्यू है तो वो उस अपडेटेड वैल्यू को यूज़ करेगा, ठीक है। So this is the power of spread operator object, ठीक है, ऑब्जेक्ट के अंदर। अब हम बात करते हैं रेस्ट की। तो जैसे स्प्रेड ऑपरेटर क्या करता है, बिखेर देता है, ठीक है, रेस्ट ऑपरेटर समेट लेता है, क्या बोल रहा हूँ, <laughs> ठीक है, रेस्ट ऑपरेटर पैक कर देता है। अब जैसे एक एग्जांपल लेके चलते हैं कि देखो बेस्ट एग्जांपल मैं बताऊँ इसके अंदर मज़ा ही आ जाएगा कि एक मैंने सम का फंक्शन बनाया, ठीक है, सम का फंक्शन बनाते हैं, सम बहुत कर रहे हो आजकल चीज़ों को, ठीक है। अब सम में क्या है भाई, मैंने कि कंसोल डॉट लॉग अब मैंने यहाँ पे दो वेरिएबल ले लिए, x sorry x comma y, ठीक है, एक्स प्लस वाई सिंपल, मैंने इसको कंसोल डॉट लॉग कर दिया, सम सम में मैंने टू फाइव पास कर दिया, अब क्या आएगा इसका आंसर नाइन, सिंपल, ठीक है। अनडिफाइंड क्यों आ रहा है ये, चलो देखते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Console dot log x plus y आ गया है ना, इसको ऐसा भी कर सकते हो, समझा था ना अभी इसके अंदर, ठीक है। तो ये कंसोल डॉट लॉग हो गया। अब अगर मान के चलो मुझे यहाँ पे क्या करना है, एक्स प्लस वाई मेरे पास है ही नहीं, मुझे मल्टीपल एलिमेंट्स को प्लस करना है। भाई नंबर मेरे पास दस भी हो सकता है, पाँच भी हो सकते हैं, दिस इज द कैलकुलेटर, मैं जितनी वैल्यू इनपुट करूँगा मुझे एक बार में प्लस चाहिए, बार बार चाहिए नहीं, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, एक्स वाई जेड कितने नंबर लिखूंगा, लिमिट दे नहीं सकता मैं यूज़र को, तो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा रेस्ट ऑपरेटर का, ठीक है। यहाँ डाल देता हूँ मैं नम्स, नम्स डाल दिया। अब नम्स डालने के बाद मैं यहाँ पे कितने भी वेरिएबल प्रिंट करूँ मुझे वो मिलेंगे, फोर फाइव दोनों आ रहे हैं, ठीक है। अब फोर फाइव की जगह मैं सिक्स नाइन डाल दूँ, नाइन भी आ रहा है, मैं टेन डाल दूँ, टेन भी आ रहा है। सो अब मुझे क्या करना है, इसको नम्स को सबको ऐड करना है। तो मैं क्या करूँगा, फॉर लेट एक्स, ठीक है, एक्स ले लेते हैं वेरिएबल के लिए, ऑफ नम्स, ठीक है। अब मेरे पास क्या होगा, एक्स आ जाएगा बार बार, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, एक बनाऊंगा यहाँ पे टोटल, टोटल डाल दूँ, टोटल इज ज़ीरो, ठीक है। अब मैं टोटल लिया, प्लस इक्वल टू करा और एक्स डाल दिया यहाँ पे, सिंपल, ठीक है। और फिर इसको मुझे यहाँ रिटर्न भी करना होगा, इतना तो करना पड़ेगा, ठीक है। ये देखो टोटल आ गया अट्ठाईस, इसका टोटल होता है अट्ठाईस, लगा देना बैठ के, ठीक है। मल्टीप्लाई भी कर सकते हो, एडिशन भी कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, एवरेज निकाल सकते हो, ठीक है। एवरेज का कोड बड़े ईजीली लिख सकते हो। तो ये होता है रेस्ट ऑपरेटर, ये क्या करता है, पैक करता है आपके सारे सामान, ठीक है। अब जैसे मान के चलो एक एग्जाम्पल लेने चलते हैं, डीस्ट्रक्चरिंग प्लस इसका रेस्ट ऑपरेटर का, ठीक है। अब क्या करा मैंने, सपोज करो कि मैंने एक कॉन्स करके एक एरे बनाया, ठीक है। एरे बना के क्या करा मैंने, इसमें डाल दिया वन टू थ्री, या फिर भाड़ में जान दो, मैं कह रहा हूँ, ठीक है, भाड़ में जान दो, नहीं समझ में आ रहा नाम, ठीक है। आप ए आर आर करके एक्टिव यूज़र्स मैंने एक एरे बनाया, ठीक है। एक्टिव यूज़र्स करके मुझे एक एरे बनाना है जिसके अंदर मुझे स्टार्टिंग के दो यूज़र लेने हैं विच इज़ एक्टिव, ठीक है, बाकी एक्टिव नहीं होंगे। तो वो कैसे करेंगे, देखो मैं एक एरे बनाता हूँ, ठीक है, A one A two and then उसके बाद इनएक्टिव, इनएक्टिव यूज़र्स। अब ये कैसे होगा कि मैंने इसमें एरे असाइन कर दिया। अब देखो क्या होगा, चमत्कार। मैं प्रिंट करता हूँ ए वन, ठीक है, इनएक्टिव यूज़र्स और ए टू। देखो क्या होगा, पहले में आगे कान्हा, दूसरे में आगे देवा, बाकी भाई ने रेस्ट ऑपरेटर ने तीनों को पकड़ के एक एरे बना दिया और उनमें डाल दिया इनएक्टिव यूज़र्स में। ओके चलो फिर आगे बढ़ते हैं। अब रेस्ट एंड स्प्रेड ऑपरेटर हो गया अपना, खूब बढ़िया।
ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट क्या है, array and object methods, map, filter और रिड्यूस, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है भाई, मैप फिल्टर रिड्यूस आना चाहिए बिकॉज पूरा React JS इसी पे बेस्ड है। मैप भी होगा, फिल्टर भी होगा, रिड्यूस भी होगा। मतलब कोई भी फ्रेमवर्क काम करोगे यार, देखो कोई भी काम करोगे ना, जैसे आज की डेट में मैं तुम्हें एग्जांपल दूँ, एम एन सी का एग्जाम्पल दूँ, क्रड चल रहा है, दुनिया जानती है क्रड चलता है हर जगह पे, क्रिएट रीड अपडेट डिलीट, ठीक है। तो अब रीड करोगे, रीड करने में भी अलग अलग तरीके से रीड करना चाहिए भाई। इमेज की यूआरएल आ रही है लेकिन तुम्हें यहाँ से इमेज दिखानी है, उसको मैप करना है। वहाँ से आ रहा है नेम आ रहा है, फर्स्ट नेम लास्ट नेम अलग अलग आ रहा है, तुम्हें फुल नेम बना के देना है। वहाँ से तुम्हें डेटा चाहिए कि भाई मुझे फिल्टर लगा के दो कि जो यूज़र अभी मरने, सॉरी, जो यूज़र की एज पचास से ज़्यादा है उनका नंबर, उनका डेटा निकाल के दो, जिनकी कम है उनका निकाल के दो, वोटर लिस्ट निकाल के दो। तो ये सब काम होंगे ही होंगे। मुझे टोटल निकाल के दो कि कितने लोग हैं इस जगह पे, इस देश में कितने टोटल लोग हैं, तो वो काउंट करेगा पूरा, ठीक है। तो वो रिड्यूस फंक्शन हो रहा है, या फिर कोई टोटल एज निकाल के दो, सब तीनों को साथ में यूज़ करना हो, मैप फिल्टर रिड्यूस, ठीक है। तो वो टोटल हमें एग्जाम्पल देखना होगा एंड एरे एंड ऑब्जेक्ट दोनों पे वो कैसे काम करते हैं वो देखना होगा, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं array and object methods with map filter and reduce. So let's start map filter and reduce. तो ये देखो मैप क्या होता है, सबसे पहले मैप देखते हैं। Map is like create a new array by applying a function on each element. मतलब हर एलिमेंट पे आपके एक फंक्शन अप्लाई होगा एंड वो आपको एक नया एरे बना के दे देगा, सिंपल, ठीक है। मतलब यहाँ पे हम केवल एरेज के साथ एंड ऑब्जेक्ट के साथ ही काम कर रहे हैं, ठीक है। ओके, सो इस नंबर्स पे ना मैप अप्लाई करते हैं कि मैप कैसे काम करेगा। तो मैंने क्या करा कि मुझे जितने भी एलिमेंट्स हैं ना सबका मल्टीप्लिकेशन दो से चाहिए। तो ये बहुत ही बेसिक एग्जाम्पल ये चल रहे हैं, मल्टीप्लाई बाय टू एम टू, ओके, मतलब कुछ भी नाम लिख लोगे तो। अब मैंने क्या करा नंबर्स डॉट मैप, सीधा फंक्शन कॉल हो जाता है आपका एरे या ऑब्जेक्ट के ऊपर, ठीक है। एंड यहाँ पे फिर हम यूज़ करेंगे अपना lambda function, sorry lambda function नहीं, arrow function, JavaScript में, सॉरी जावा में लैम्डा फंक्शन बोलते हैं, ठीक है। सो यहाँ हम करेंगे इसको multiply by two, very simple, बहुत ही बेसिक एग्जाम्पल। अब हमें इसको कंसोल डॉट लॉग करके एम टू को प्रिंट कराना है। तो आप देखो one multiply by two two four six eight ten, ठीक है। तो ये बेसिक एग्जाम्पल था मैप करने के लिए यूजर डेटा को। अब सपोज करो आपको मैप के साथ साथ, अभी हम थोड़े से अच्छे एग्जाम्पल भी लेके चलेंगे। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पे फिल्टर की, ठीक है, एफ टू। फिल्टर में क्या करते हैं अपन कि एक एरे तो क्रिएट होगा ही, नया एरे ही क्रिएट होगा, बट वो फिल्टर कर देगा आपके एलिमेंट्स को, ठीक है। अब देखो वो कैसे काम करता है। फिल्टर बेसिक समझ जाओगे, फिल्टर कर देता है डेटा को, उसमें फिल्टर काम करेगा, लैम्डा एक्सप्रेशन यूज़ कर सकते हैं हम, ठीक है। अब इसमें क्या करना है अपने को कि इवन नंबर्स प्रिंट कराने हैं सपोज, तो मैं क्या करूँगा, ठीक है, इवन नंबर्स का सबको फार्मूला पता होगा कि ऐसे काम करता है। ठीक है, अब मैं यहाँ पे प्रिंट कराऊंगा अपना कंसोल डॉट, यहाँ से हटा दो, डबल डबल प्रिंट नहीं करने, एफ टू। ठीक है, तो आप देखो टू और फोर जितने भी इवन नंबर है वो निकल के आ गए। अब जैसे इसके अंदर मैं सिक्स बढ़ाऊंगा, ठीक है, तो सिक्स भी इवन नंबर है तो इसमें आ गए भाई। तो ये काम करता है फिल्टर करने का कि भाई इन डेटा को फिल्टर कर दो। अब फिल्टर के बाद आता है रिड्यूस। ठीक है, रिड्यूस कैसे काम करता है? रिड्यूस क्या करता है, आपके पूरे एरे में जो भी वैल्यूज़ हैं उसको एक वैल्यू में कन्वर्ट कर देगा within for a single value. अब सिंगल वैल्यू में कब जरूरत पड़ती है? सपोज करो आपके पास कोई प्रोडक्ट की लिस्ट है, आपको टोटल काउंट निकालना है उस प्रोडक्ट का। ठीक है, एक तो काउंट हो गया, काउंट के अलावा उस प्रोडक्ट में जैसे मान चलो तीन या चार एलिमेंट है, एक ऑब्जेक्ट है जिसके अंदर उसका प्राइस है, आपको टोटल प्राइस निकाल के लेके आना है, तो वो आप रिड्यूस की हेल्प से कर सकते हो। एक और एग्जांपल लेते हैं कि एक फिल्टर, आपको एक मैप फिल्टर सब करना है उसमें कि आपको फिल्टर लगाना है कि भाई केवल उन्हीं का प्रोडक्ट का मुझे टोटल दो जिनका डिस्काउंट दस परसेंट से ज़्यादा है या जिनका प्राइस दस हज़ार से ज़्यादा है। ठीक है, तो वो भी आप कंडीशन लगा सकते हो। ओके, तो रिड्यूस का एग्जाम्पल देखते हैं एक बार। यहाँ पे मैंने बनाया सिंगल वैल्यू, या फिर यहाँ पे हमें निकालना है, एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं कि हमें टोटल निकालना है जो इवन नंबर्स है, या फिर हम टोटल निकाल लेते हैं पहले इसका सिंपल। ठीक है, वो इसके बाद देखते हैं। अब यहाँ पे मैंने क्या करा, टोटल, टोटल कैसे निकालेंगे, नंबर्स डॉट रिड्यूस। ठीक है, अब ये लेगा आपकी दो वैल्यूज़, फर्स्ट कि आपका प्रीवियस वैल्यू क्या है टोटल होने पे, एंड करंट एलिमेंट क्या है, करंट वैल्यू। ठीक है, एक समझ आता हूँ, एक मिनट के पूरा लिखने दो। अब एक्यूमुलेटर प्लस करंट वैल्यू, ठीक है, वरना डिफॉल्ट जीरो। इसको रीड करते हैं। Calls the specified callback function to all elements in a array, the return value of callback function to accumulated result and is provided an argument that next call to callback function. मतलब पहले क्या होगा, इसकी वर्किंग क्या होगी, पहले ये एक एलिमेंट आएगा, जैसे वन आया, one plus current value, current value कुछ है नहीं क्योंकि फर्स्ट एलिमेंट से स्टार्ट कर रहे हैं आपका फर्स्ट एलिमेंट, तो जीरो। ठीक है, सेकंड उसके बाद क्या आएगा, सेकंड आपके पास वैल्यू आ जाएगी, तो पहले वैल्यू क्या थी वन, तो one plus two three, then three and four, इस तरीके से अप्लाई होता है। ठीक है, तो ये टोटल वैल्यू आपको कंस्ट्रक्ट करके देगा। तो मैं ऐसे कंसोल डॉट लॉग अगर टोटल करूँ, देखो twenty one, one two three four five six का टोटल है twenty one, six plus five eleven, eleven plus ten twenty one, basic math. ठीक है, तो इस तरीके से आप वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो। और जीरो इट्स करंट वैल्यू, जैसे अगर मान के चलो कोई वैल्यू अनडिफाइंड है, यहाँ पे मैंने अनडिफाइंड वैल्यू डाल दी, ठीक है, तो अनडिफाइंड वैल्यू में जीरो डिफॉल्ट वैल्यू जानी चाहिए थी, बट ये नहीं गई। नल के लिए होता है क्या? हाँ सॉरी, ये नल के लिए होता है, अनडिफाइंड के लिए नहीं होता। अनडिफाइंड में तो एरर दे देगा। अगर आपका नल वैल्यू है तो उसमें जीरो दे देगा। अगर जीरो को हम चेंज करते हैं तो टेन करता हूँ मैं एक बार, तो थर्टी वन हो गया, राइट। तो default values work like that कि अगर कोई वैल्यू नहीं मैप हो पाती है या कुछ दिक्कत हो जाती है उसके अंदर, ठीक है, तो आपका ये डिफ़ॉल्ट वैल्यू देगा। Okay, so this is like reduce function. And अब इन तीनों फंक्शंस को हमें यूज़ करना है साथ में, कैसे करेंगे? तो एक एग्जांपल लेके चलते हैं कि भाई मुझे क्या करना है यहाँ पे कि मुझे वही वैल्यूज़ चाहिए जो आपका फिल्टर में जिन जो इवन नंबर है और उनका मुझे टोटल चाहिए इवन नंबर्स का ओनली, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे कॉन्स्ट इवन टोटल, ठीक है। अब देन यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, okay even total numbers dot filter, पहले हम फिल्टर लगाएंगे। फिल्टर में हमारा लॉजिक क्या है, ये ये सिंपल, ठीक है, कॉपी पेस्ट कर दो इसे, डॉट रिड्यूस, फिल्टर करने के बाद हमें उसका करना, करना है उसको रिड्यूस, तो यहाँ पे हम इसको रिड्यूस को कॉल कर देंगे, ठीक है। एक बार और लगा दो, सिंपल, नाइस, ठीक है। तो अब ये हमारा इवन का टोटल निकाल के देगा। इसको ना एक काम करो, नीचे ले लो इसके सिंटैक्स कभी कभी दिखने में अच्छा लगना चाहिए, ठीक है। तो आप देख सकते हो नंबर डॉट फिल्टर है देन रिड्यूस। अब मैं अगर इवन का टोटल प्रिंट कराता हूँ, भाई साइड में आ जा, इवन टोटल, तो देखो ट्वेल्व आया, क्यों, दो चार छः, छः और छः बारह, ठीक है। इसको आप मैप भी कर सकते हो, क्योंकि मुझे अगर इसमें मैप ऐड करना है और मैप में मुझे क्या ऐड करना है अपना सिंपल मल्टीप्लाई बाय टू, फिर देखो क्या होगा, फोर्टी टू। क्यों हुआ, क्योंकि पहले टू का मल्टीप्लाई किया इसने टू से फोर, फिर फोर का किया, फोर का मल्टीप्लाई करा, क्या आया एट, एट और फोर, फिर सिक्स का मल्टीप्लाई करा, ठीक है। इस तरीके से फिर ये इन्हें मैप करा फंक्शन को, एंड देन यहाँ पे फिल्टर करने के बाद पहले फिल्टर कर लेते हैं, काम करो, देखो क्या होता है, ट्वेंटी फोर। जो डिजायर आउटपुट था, सॉरी माय बैड, जो डिजायर आउटपुट था उसमें पहले फिल्टर करना था, उसके बाद मैप करना था, फिर रिड्यूस करना था, ठीक है। So this is example for map filter reduce. अब इसको लेके चलते हैं किसी रियल टाइम एग्जाम्पल से, मजा नहीं आया ना इसके अंदर, नहीं मुझे लगा है तुम लोगों को मज़ा नहीं आया। तो रियल टाइम एग्जाम्पल हम कर रहे हैं ऑब्जेक्ट के ऊपर। ये ऑब्जेक्ट्स का एक एरे है, ठीक है, कि एक ऑब्जेक्ट है प्रोडक्ट्स का जिसके अंदर तुम्हारे पास मल्टीपल प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है। अब मुझे इस पर सबसे पहले मैप अप्लाई करना है। मैप में क्या मुझे करना है कि भाई मुझे केवल ना ये पूरा नहीं चाहिए एरे, मुझे केवल प्रोडक्ट का नाम दे दो और प्राइस दे दो, ठीक है। कौन है परेशान कर रहा है क्या, ठीक है, तुम्हारी भाभी परेशान कर रही है, भूल जाओ, ठीक है। तो प्रोडक्ट्स में यहाँ पे क्या है लैपटॉप और यहाँ पे क्या है आपका प्राइस। अब मुझे दो चीज़ चाहिए मैप करना, तो बेटा आगे याद रखोगे जब एक React JS वाला सीखोगे ना तब देखोगे अरे यार अब केवल मुझे पूरा एरे आ रहा है जिसमें एक हज़ार वैल्यूज आ रही है, अब मुझे सॉरी एक प्रोडक्ट आया इसके अंदर पचास वैल्यू आ रही है, मुझे केवल दो वैल्यू चाहिए, तो कैसे निकालूंगा, मैं निकालूंगा मैप से, ठीक है। मैंने ऐसे करा मैप, मैप में मेरे को वही सिंपल जितने एलिमेंट चाहिए मैंने दो एलिमेंट डाल दिए, या दो एलिमेंट भी मत डालो, अपना केवल प्रोडक्ट डाल दो एक, ठीक है। प्रोडक्ट यार तुम्हारी भाभी मानेंगे नहीं, रुक जाओ अभी रख दो इस साइड में, ठीक है। प्रोडक्ट, अब प्रोडक्ट में मैंने क्या करा, प्रोडक्ट डॉट बैकटिक यूज़ कर लेते हैं ना template literals, इसके बाद है, बट देखो प्रोडक्ट, अब यहाँ पे मैंने लिया प्रोडक्ट डॉट नेम, ठीक है, नेम डाल दो एंड प्राइस, ठीक है, प्राइस भी हमने literals में ले लिया, प्रोडक्ट डॉट प्राइस। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं पता है, हम यहाँ पे एक सिंगल एलिमेंट ले रहे हैं इस तरीके से, ठीक है। अब इसको किसी एरे में ले लो, प्रिंट कैसे कराओगे, कंसोल, या तो इसको डायरेक्ट प्रिंट करा दो, वरना मैं काम करता हूँ कॉन्स्ट प्रोडक्ट लिस्ट, ठीक है, console dot log product list. अब ये देखो पूरा आपके पास एक एरे आ गया, नेम, लैपटॉप एंड प्राइस बारह सौ, ये ये ब्ला ब्ला ब्ला, ठीक है। तो इसके साथ साथ ना जैसे मान के चलो कोई सिंबल लेते हैं, मुझे रुपीज़ सिंबल चाहिए, यार देखो रिएक्ट वगैरह की सीरीज चल रही है, रिएक्ट की सीरीज देखो, ठीक है, मज़ा आएगा उसके अंदर। ये सीरीज, ये सारी चीज़ें हम अप्लाई कर रहे हैं उसके ऊपर, समझ रहे हो। अब देखो मैंने क्या करा कि एक टैग अप्लाई कर दिया प्राइस का, तो देख लो बारह सौ रुपीज़, अठारह सौ रुपीज़, मतलब मज़े देख रहे हो। अब मैंने क्या करा इसमें और डॉट जीरो जीरो लगा दिया, अब देखो एक पूरा करेंसी मिल रही है आपकी, समझ रहे हो। तो ये चीज़ होती है मैप से, आप बिल्कुल एक फंक्शन अप्लाई कर सकते हो। अच्छा खासा मान के चलो अगर मुझे करेंसी कन्वर्टर एक फंक्शन बनाना होता तो मैं क्या ये सब लिखता, मैं एक यहाँ पे एक फंक्शन बनाता कि भाई करेंसी कॉन्स्ट करेंसी कन्वर्टर, ठीक है, और फिर ये इक्वल, फिर ये वेरिएबल, एंड इसके बाद आपका ये रिटर्न भी करने की जरूरत नहीं है। देखो क्या करना है, यहाँ पे मैंने ले लिया एक्स, एक्स मतलब मेरा अमाउंट जो आ रहा है। अब मैंने उसको क्या करा, बैकटिक ले लिया, और बैकटिक में क्या क्या डालूंगा मैं, ये पूरा उठा के डाल दूंगा ऐसे, ठीक है। अब क्या होगा, चमत्कार देखना, करेंसी कन्वर्टर में यहाँ पे कॉल कर लूँगा डॉलर फंक्शन से, या सीधा करेंसी कन्वर्टर को कॉल कर लूँगा, और यहाँ पे फिर मैं अपना यहाँ पे एक्स प्रोडक्ट डॉट क्या पास करूँगा, प्राइस, ठीक है, इस तरीके से, समझ रहे हो, currency converter product dot price. अब देखो बहुत बढ़िया, अनडिफाइंड, ओ क्योंकि आ, इसके अंदर ये यार मैंने पहले ही डिफाइन कर रखा है इसको, सॉरी यहाँ पे एक्स आएगा ना, क्या कर रहे हो यार, इतना भी कॉपी पेस्ट नहीं करना चाहिए ब्रो। अब देखो ठीक है, तो मैंने एरो फंक्शन मैंने यूज़ करा, यहाँ पे बड़े आराम से मैंने इसको कॉल कर लिया, ठीक है। So this is the way to call the map function. Map हो गया, अब एक काम करते हैं फिल्टर लेते हैं। फिल्टर में क्या करना है तुम्हें, और यार देखो तुम्हें चीज़ें पता है ना कि कैसे काम करती हैं, तो अब मैंने क्या करा कि इतना ही रहने दो, अब मेरे को यहाँ पे यार रहने दो यार, तुम लोग मानोगे नहीं। अब मैंने यहाँ पे फिल्टर प्रोडक्ट करके कैरे बना लिया, फिल्टर प्रोडक्ट्स, ठीक है, नीचे ले आओ थोड़ा सा ऐसे। यहाँ पे मैंने इसको कर दिया फिल्टर। फिल्टर में क्या करना है, मुझे प्रोडक्ट मिल ही रहा है। अब मैं यहाँ पे कंडीशन लगाई कि भाई जिस प्रोडक्ट की कैटेगरी इक्वल इक्वल क्या हो, इलेक्ट्रॉनिक्स, अगर इलेक्ट्रॉनिक्स हो, मुझे वो वाले प्रोडक्ट चाहिए, दूसरे प्रोडक्ट चाहिए नहीं मुझे। ये तुम्हारा कब काम आएंगे, जब तुम ई कॉमर्स प्लेट वेबसाइट में फिल्टर लगाओगे। अब ये देखो तीन एरिया आ गए, लेकिन डेटा पूरा आएगा क्योंकि मैप यूज़ नहीं किया तुमने, तो देखो केवल इलेक्ट्रॉनिक्स वाले प्रोडक्ट आ गए, समझ लो। तुम एक फिल्टर और भी लगा सकते हो, जैसे मैंने क्या करा, एक ही लगा दिया, एंड लगा दो एक। अब भाई बंदे ने क्या करा, प्राइस का फिल्टर भी लगा दिया कि क्या हो, product dot price greater than, यहाँ पे लेस देन लगा लो, ग्रेटर देन तो अभी अब अभी लगा रहे हो तुम, लेस देन कितना हो, आ, तुम डाल दो इसमें एट हंड्रेड या फाइव हंड्रेड डाल दो, ठीक है, कि फाइव हंड्रेड से नीचे वाले प्रोडक्ट आए ओनली। सेव करा, एक ही रह गया, है ही नहीं इससे नीचे। तुम्हें मॉनिटर लैपटॉप चाहिए आठ सौ रुपये में, सवाल शर्म आ रही है तुम्हें थोड़ी सी, पाँच सौ रुपये में शर्म आ रही है तुम्हें थोड़ी सी, चलो छोड़ो कोई बात नहीं। अब ये हो गया फिल्टर। अब एक काम करते हैं, आप काम करते हैं रिड्यूस का, रिड्यूस का भी एग्जाम्पल देख लो, टोटल। अब क्या हुआ, मान चलो वैसे तो मुझे तीनों साथ में दिखाने चाहिए, बट मैं अलग अलग दिखा रहा हूँ। पहले रिड्यूस मैंने यूज़ किया, रिड्यूस में मुझे क्या करना है, वो एक्यूमुलेटर वगैरह सब चाहिए कि भाई टोटल जितने भी प्रोडक्ट मेरे लिस्ट में है ना, सबका प्राइस निकाल के ले आओ मेरे लिए। तो पहले एक्यूमुलेटर, देन करंट वैल्यू, पूरा नाम लिख रहा मैं, ठीक है, देन इक्वल arrow फंक्शन। अब यहाँ पे क्या करूँगा मैं, टोटल कर दूंगा simple, accumulator plus current value and उसका डिफॉल्ट जीरो डाल दो, ठीक है। अब मैं इसको अगर टोटल निकालूंगा, ये बोल रहा है जीरो और ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट, क्यों बोल रहा है भाई, products dot reduce accumulator equal accumulator plus current value. Oh sorry, I am very very sorry guys, थोड़ा भावनाओं पे बह गया था मैं, ठीक है। टोटल प्राइस आ गया, ठीक है, पच्चीस सौ पचास, ढाई हज़ार पचास, ठीक है। तो ये टोटल प्राइस है। अब मान के चलो मुझे इन तीनों को अप्लाई करना है एक साथ, मैं कैसे करूँगा, ठीक है भाई। देखो मैं इन तीनों को एक में कैसे कर सकता हूँ, रिड्यूस नीचे कर दो इसके, ठीक है, फिल्टर उठा के डाल दो इसमें कि केवल इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट का ही प्राइस चाहिए मुझे रिड्यूस करके। पहला तो फिल्टर ये बना, ठीक है, कि इलेक्ट्रॉनिक्स होना चाहिए। अब इलेक्ट्रॉनिक्स में क्या दिक्कत हो गई भाई तुम्हारी, आ, हाँ ये बोल रहा है रिड्यूस इज नॉट डिफाइंड, क्यों भाई, क्यों नहीं डिफाइंड? अच्छा sorry, my bad, my bad, sorry, syntax mistake three hundred, ठीक है। उन टोटल प्रोडक्ट्स का, क्योंकि एक ही था उसके अंदर, ठीक है, जिसमें फाइव हंड्रेड का प्रोडक्ट था, एक कंडीशन हटा दो उसके अंदर से, ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो ये पूरी कहानी है फिल्टर एंड मैप रिड्यूस सब यूज़ करने की, ठीक है। इसको मैप भी कर सकते हो तुम कि भाई फिल्टर कर दिया, रिड्यूस कर दिया, और रिड्यूस से पहले मैप कर दो, ठीक। तो ये है आपका टोटल एरे एंड ऑब्जेक्ट्स पे फिल्टर, मैप और रिड्यूस का यूज़, ठीक है। नहीं समझ में आया इसके बाद भी ना तो जहर खा लो, <laughs> मजाक कर रहा हूँ यार, ठीक है। तो मेंशन करो कमेंट्स के अंदर अगर नहीं समझ में आया तो कुछ और एग्जांपल करते हैं, कुछ अच्छे से एग्जांपल करते हैं, पूरी रिएक्ट की वेबसाइट बनाएंगे तुम्हारे लिए यार, क्या बात कर रहे हो, ठीक है। पसीना दिलवा दिया हम लोगों ने।
ठीक है। और रिएक्ट की वेबसाइट सीखनी है, रिएक्ट की पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है तुम लोगों के लिए। ये JavaScript रिफ्रेशर है, देखो समझो और बताओ, ठीक है। चलो अब अपन चलते हैं आपके पास error handling में। भाई बहुत बेसिक बेसिक टॉपिक रह गए हैं, टेम्पलेट लिटरल तो मैं तुम्हें समझा समझा के थक गया हूँ अब तक, ठीक है। तो एरर हैंडलिंग ट्राई कैच ले लेते हैं जल्दी जल्दी थोड़ा सा। तो यार error handling सब लैंग्वेजेस में है, पाइथन में है, जावा में है, JavaScript में है, सब में, और बिल्कुल सेम काम करती है ट्राई कैच से, ठीक है। मैं इतना अभी ऑलरेडी तुम लोगों को दिखा चुका हूँ ट्राई कैच वगैरह सब क्या होता है। तो देखो ट्राई मतलब किसी चीज़ को ट्राई करना, ठीक है। अब ये कोड अगर एरर दे सकता है तो इसको तुम डालोगे ट्राई कैच में, जिससे क्या होगा तुम्हारी एप्लीकेशन एरर ना दे। मान चलो क्लाइंट के सामने एरर एक्सेप्शन आ गया या प्रॉब्लम आ गई, कोई एरर आ गया, फट गई एप्लीकेशन, तो क्या करोगे? इसलिए as a developer, as a coder, you should always use try catch on your code. अगर तुम्हें लगता है कि वो एक ऐसा कोड है जिससे कुछ कभी प्रॉब्लम आ सकती है, तुम्हें लगता है वो दस साल बाद भी प्रॉब्लम आएगी ना, तो तुम्हें ट्राई कैच लगाना चाहिए। अगर एक वन प्लस वन कर रहे हो तो उसमें ट्राई कैच लगाने की जरूरत नहीं है। बट अगर कोई यूजर इनपुट कर रहा है, क्योंकि यूजर कुछ भी इनपुट कर सकता है, या तो तुम कंडीशन लगाओ कि if val not equal to null तभी वो आगे चले, ठीक है, ये लगा सकते हो। But try catch is better way to use और better way to write a code, ठीक है। अब error handling JavaScript में कैसे होती है, सबसे पहले ट्राई का ब्लॉक समझते हैं कि कोई फंक्शन तुमने कॉल किया, अगर उसमें इशू आ रहा है, ठीक है, तो वो क्या करेगा, वो कैच ब्लॉक में डाल देगा उसे कि भाई कोई कैच, कोई प्रॉब्लम आ गई, ठीक है, तो यहाँ पे तुम इसको एन एरर कट मार दो। फाइनली क्या होता है कि आपका कोड रन हुआ, ट्राई में गया या कैच में गया, फर्क नहीं पड़ता, फाइनली रन होगा ही होगा। अब फाइनली का यूज़ क्या है, देखो मान के चलो कि एक डेटाबेस कनेक्शन तुमने बनाया, डेटा तुम लेके आए, ठीक है, डेटा ले आए, डेटा आया नहीं आया, कोई प्रॉब्लम हो गई, डेटा गलत चला गया, यूज़र ने गलत इनपुट दे दिया, बट आपको डेटाबेस कनेक्शन तो क्लोज करना होगा ना, तो फाइनली के अंदर आप डेटाबेस कनेक्शन क्लोज कर सकते हो। कोई फाइल रीड कर रहे हो, फाइल रीड कर पाए नहीं कर पाए, फाइल का डेटा तो आ गया बट वो ऑब्जेक्ट नहीं बन पाया उसका, या डेटा नहीं बन पाया, यूज़र को समझ में नहीं आया, लेकिन फाइल का फ्लश तो करना होगा ना कि फाइल का ऑब्जेक्ट होल्ड करके बैठे रहोगे, सॉरी फाइल का कॉन्टेक्ट होल्ड करके बैठे रहोगे, तो इसके लिए फाइनली यूज़ होता है। कोई सिग्नल भेजने के लिए फाइनल कि भाई ये काम हुआ नहीं हुआ, लेकिन फाइनल में तुम ये भेज दो कि अरे यार अपना कोड अपना काम चला, किसी ने इनपुट किया, ठीक है, तो this is the use of finally. अब इसको एग्जाम्पल के साथ चलते हैं। तो रियल टाइम में एग्जाम्पल दिखाता हूँ, छोटे एग्जाम्पल बहुत हो गए। कोई api call मार रहे हो मान के चलो, मैं दिखाया था थोड़ी देर पहले, अगर तुम वीडियो को आधे घंटे पंद्रह मिनट पहले लेके जाओगे तो तुम्हें api call दिखाया था, मैं दोबारा भी api call ही दिखा रहा हूँ, ठीक है। वेंट कर दो इसे, और यहाँ मैंने एक api call करा, ठीक है। तो api call यार ये अच्छा नहीं है, एक जेसन प्लेस होल्डर लेते हैं, जेसन प्लेस होल्डर, आज तो भाई जो वेबसाइट ये यूज़ करी है ना उसका हिसाब नहीं है। <laughs> ठीक है, देखो पोस्ट कॉल भी कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे मैं जेसन कॉल कर रहा हूँ, डेटा आ रहा है, ठीक है, क्योंकि तुम्हारा नहीं कोई रिस्पॉन्स में इशू में दिक्कत नहीं आए, ठीक है। एक होता है थ्रो, थ्रो पता होगा तुम लोगों को कि थ्रो हम न्यू एरर करते हैं कि भाई कोई दिक्कत है। अब जैसे मैंने इसको नेटवर्क को फेल कर दिया ट्राई में, तो क्या होगा, देखो ये मैंने एक एरर थ्रो कर दिया फेल टू फैच। ये JavaScript का कंसोल का एरर है, बट ये तुम्हारा एरर है कि फेल टू फैच डेटा। मैं इसका मैसेज भी चेंज कर सकता हूँ, ठीक है, हेलो, देखो fail to fetch data hello, और यहाँ पे आ रहा है तुम्हारा नेटवर्क वाज नॉट फाउंड. यहाँ पे ओपन करोगे इसको एक्सेप्शन को, तो देखो await in fetch data, fetch data issue, line number सब आ रहा है, ठीक है। तो ये होता तुम्हारा एक्सेप्शन जब आप कोई api call करते हो और वहाँ पे अगर दिक्कत आ जाती है तो उसके लिए। न्यू एरर कब थ्रो होगा, जब आपका रिस्पॉन्स ओके नहीं होगा। जैसे आपका api call हुआ, ठीक है, मैं इसको api call को सही कर देता हूँ, बट रिस्पॉन्स ओके नहीं आया, कोई और एरर कोड आया, ओके पे क्लिक करोगे तो मैं मिल जाएगा वैसे डेटा, ठीक है, ओके, रीडायरेक्टेड, स्टेटस सब मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर दिक्कत आती है तो यहाँ पे देखो लगा हुआ ना, अगर दिक्कत आती है तो वो एक्सेप्शन थ्रो कर देगा, अनटिल अनलेस आपका डेटा चल रहा है, खूब बढ़िया। तो this is try catch, right. Finally block मैं एग्जीक्यूट करके दिखाऊंगा, अगर फाइनली मैंने लिया कंसोल डॉट लॉग मैंने कर दिया और इसमें आएगा मैं तो चलूँगा ही। देखो यहाँ आ रहा है, सॉरी इन्फो कर देता है कि भाई एरर आ गया, मैं तो चलूँगा ही, चाहे रिस्पॉन्स आए या ना आए, इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है, मैं तो चलूँगा ही, सीधी सी बात भाई, उसका तो सिंपल डिक्लेयर है, ठीक है। तो इसको ट्राई करो, इसको यूज़ करो अपने किसी फंक्शन में कि भाई ट्राई कैच, एपीआई भी यूज़ करो, सबसे बढ़िया, मजा आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। So this is the try catch block, very short explanation, I know that, कोई बात नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं टेम्पलेट लिटरल्स की। टेम्पलेट लिटरल्स, ठीक है, टेम्पलेट लिटरल्स क्या होता है? Template literals is simple अपेक्टिक, मैं इसको हिंदी में बोलूँ तो सिंपल प्रैक्टिक, ले लें इसको यहाँ पे, ठीक है, ले लेते हैं। एग्जाम्पल समझते हैं कि जैसे मान के चलो तुम्हारा मल्टी लाइन कोई मल्टी लाइन तुम्हें लिखना था, पहले कैसे लिखते थे तुम, कंसोल डॉट लॉग, यहाँ पे मैं लिख दिया कि this is first line slash n, this is second line. अब ऐसे आ रहा है दिस इज, बट ये कितना कॉम्प्लिकेटेड है लिखना, राइट। तुम स्लैश एन लगा रहे हो, क्या कर रहे हो, ठीक है। अब तुम्हें कोई वेरिएबल इसमें ऐड करना है तो तुम वेरिएबल कैसे ऐड करोगे, जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया नेम, ठीक है, नेम लेट बना दो कान्हा, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे लिख दिया माय नेम इज अब यहाँ पे मुझे क्या करना पड़ेगा, बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। पहले इसको बंद करना पड़ेगा, फिर यहाँ पे मेरे को नेम कॉल करना पड़ेगा, फिर मुझे इसको बंद करना, प्लस लगाना पड़ेगा, कंकैटिनेशन मतलब काफ़ी हो जाता है। And this is second line. तो देखो कहाँ फट गया जी, सॉरी। <laughs> ठीक है, my name is Kanha, this is second line. तो इस तरीके से पहले काम चलता था, मज़ा नहीं आता ज़िंदगी में बिल्कुल भी, ठीक है। अब आ गए हैं टेम्पलेट लिटरल्स। तो टेम्पलेट लिटरल्स क्या करते हैं, वीडियो पीछे देखो ना तो भी पता चल जाएगा। नेम एंड एज, ठीक है, मेरी एज है ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स ही भाई रियल एज है, लड़की थोड़ा हुआ है, ठीक है, सॉरी। तो अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा कि बैकटिक यूज़ करूँगा। अब बैकटिक से मैं क्या कर सकता हूँ, पूरी कहानी लिख सकता हूँ। माई नेम इज़, अब मेरे को यहाँ पे यूज़ करना है डॉलर और फिर मैं वेरिएबल कॉल करूँगा, ठीक है, कोई न्यू लाइन वगैरह लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। My name is Kanha and my age is, यहाँ पे फिर मैं डॉलर लिख दूंगा, डॉलर एज, ठीक है। तो देखो my name is Kanha and my age is twenty six, मतलब बैकटिक से कितना आसान हो गया चीज़, राइट, क्योंकि आप इसमें फंक्शन भी यूज कॉल कर सकते हो, ठीक है। सो लाइक इसमें मुझे फंक्शन कॉल करना है माई सैलरी, ठीक है। अब सैलरी मान के चलो मैंने यहाँ पे लिख दिया चार सौ, ठीक है। अब मुझे एनुअल सैलरी चाहिए, तो मैंने एक फंक्शन बना लिया यहाँ पे कि कॉन्स्ट एनुअल, सिंपल देख रहे हो, एक्स, और एक्स में मुझे क्या करना है, एक्स मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व, ठीक है, ठीक है, इतनी मेरी सैलरी है। अब मुझे इसमें एनुअल सैलरी चाहिए, एंड माई माई ज़्यादा नहीं हो गया, चलो कोई बात नहीं, annual salary is, function call करूँगा मैं एनुअल का, एंड देन यहाँ पे मैं पास कर दूंगा अपना सैलरी। देख लो मल्टीप्लाई हो गया आगे। This is the use of backtick, okay. तो एक रियल टाइम एग्जांपल भी देखते हैं। जैसे मान के चलो ये तो हो गया तुम्हारा, तुम कहोगे भाई ऐसे तो ना मुझे प्रिंट कराना है, ऐसे भी कराना होगा, बट एक रियल टाइम एग्जांपल लेके चलते हैं कि देखो मुझे यूआरएल कॉल करनी है, ठीक है, लेकिन उसमें मुझे पैरामीटर भी पास करना है, उसका एंड पॉइंट भी दूसरा होना चाहिए, और उसमें मुझे जो बेस यूआरएल है वो भी अलग रखना है और पैरामीटर भी अलग अलग रखना है, ठीक है। तो इस तरीके से तुम एक यूआरएल कंस्ट्रक्ट कर सकते हो। पहले मैंने बेस यूआरएल लिया, यूजर आईडी ली, पोस्ट आईडी उड़ा दो, यूजर आईडी ली, एंड फिर मैंने कंस्ट्रक्ट करा डिफरेंट एंड पॉइंट्स पे। यूजर प्रोफाइल एंड पॉइंट मैंने बनाया जिसमें मैंने बेस यूआरएल रखा अपना, ठीक है। तुम बेस यूआरएल में H T T P S भी हटा सकते हो कि भाई लोकल होस्ट है कि क्या है, ठीक है, पूरा मतलब लोकल होस्ट ही चेंज कर सकते हो। एंड देन मैंने एंड पॉइंट रखा यूजर्स, इसको भी डायनामिक बना सकते हो, और फिर मैंने पास करी यूजर आईडी, ठीक है। तो अब अगर मैं इसको देखता हूँ यूजर प्रोफाइल्स यूआरएल, मैं इसको सेव करूँगा तो देखो ये पूरी मेरी यूआरएल बन गई, ठीक है। तो इस तरीके से अब जैसे ये तो क्या है कि डायरेक्ट आपके पैरामीटर है, ठीक है, इसे बोलते हैं हम आ, क्या बोलते हैं, एक तो होता है query parameter, named parameter, sorry, okay. So आप इस तरीके से इसमें पैरामीटर पास कर सकते हैं, और पैरामीटर के साथ साथ आप query query parameter, sorry, so this is the way to create a URL with the template literals, okay.
सो, ये हो गया हमारा नाइन्थ। तो यार हमने टॉपिक अच्छे खासे कंप्लीट कर लिए, import export, arrow functions, destructure, promise, async await, rest separate, array objects, error handling, template literals. अब बचा क्लोजर्स। तो यार देखो मैं तुम्हें एक सरप्राइज देना चाहता हूँ, वीडियो लंबी हो गई है, मुझे जस्ट अभी पता चला, ठीक है। तो क्लोजर्स होंगे एक अलग वीडियो में कवर, एंड तुम लोगों को कमेंट करना है क्लोजर्स के लिए, क्योंकि तुम यहाँ तक आए हो, तुम लोगों को सैल्यूट है, मजाक नहीं, सैल्यूट, ठीक है। तो तुम लोगों को कमेंट करना है कि क्लोजर्स नेक्स्ट वीडियो, ठीक है। और इस वीडियो में अगर कोई भी टॉपिक समझ में ना आया हो, ठीक है, तो कमेंट करो, टॉपिक का नाम लिखो, नंबर मत लिखो, टॉपिक का नाम लिख दो, अपना नाम लिख दो, एंड उसका बेटर एग्जाम्पल मैं तुम्हें कमेंट सेक्शन में पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। नहीं है तो वेबसाइट पे जाओ, वेबसाइट पे जाओ, वेबसाइट विजिट करो, इसमें कोर्सेज मिलेंगे, ठीक है, और भी काफ़ी चीज़ें मिलेंगी, तो वो देख लेना एक बार, ठीक है। ट्यूटोरियल्स वगैरह सब कुछ मिल जाएंगे, ठीक है। कोर्सेज चाहिए, कोर्सेज में जाओगे तो देखो अपने पास React JS का कोर्स है, ठीक है, जावा का कोर्स है, इसको पढ़ो। वेबसाइट यूट्यूब पे जाओ, ठीक है, सब्सक्राइब करो चैनल को। मैंने एक बार नहीं बोला होगा पूरी वीडियो में, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, लेकिन आप लाइक और सब्सक्राइब कर देना। और हाँ, इंटरव्यूज़ देने हैं तो इंटरव्यूज़ के लिए एक फॉर्म डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है, वो लिंक भरो, and mock interview only free for you, ठीक है। तो ठीक है, React JS तुम लोग देख ही रहे हो, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर इस वीडियो में टॉपिक मैं फिर से बोल रहा हूँ कि नहीं समझ में आया तो ज़रूर बताना, वरना कोई बात ही नहीं है, ठीक है। चलो बाय बाय।